Hello everyone and welcome back to Competition Community. आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सौरभ, आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब प्रोग्राम, जिसमें कि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। आप लोग देख पा रहे हैं आपके स्क्रीन पर discount, यानी कि ये प्रॉफिट लॉस का पार्ट 3 है, जिसमें हम छूट पढ़ने वाले हैं लाभ और हानि के भाग 3 में। इस टॉपिक को स्टार्ट करने के पहले अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहे। यही नहीं, अगर आप नोटिफिकेशन ना भी मिले तो आप वेट मत करिए, यहां पे हर दोपहर के 12 बजे और शाम को 5 बजे मंडे से फ्राइडे आपको डेली बेसिस पे 2 लेक्चर्स प्रोवाइड हो रहे हैं। मॉर्निंग वाले शिफ्ट पे यानी कि 12 बजे वाले शिफ्ट पे रीजनिंग और maths में से एक लेक्चर, इवनिंग वाले शिफ्ट में यानी 5 बजे वाले शिफ्ट में आपको जीएस और इंग्लिश का एक लेक्चर प्रोवाइड होता है। शेड्यूल आपको एवरी संडे प्रोवाइड कर दिया जाता है Competition Community के वेबसाइट में, जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि इस हफ्ते का शेड्यूल क्या है। साथ ही साथ आपको इस लेक्चर का पीडीएफ भी वहां पे मिल जाएगा। यही नहीं, जो आंसर कीज जिसका हर दिन मतलब कि हर संडे को आपको जो प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड हो रही है उसका आंसर की आपको वेडनेसडे को मिल जाता है। तो सारी पीडीएफ्स जो है, जितनी भी पीडीएफ्स है Competition Community के वेबसाइट पे मिल जाएगा, जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। कई लोग को डाउट भी था तो मैंने एक बार फिर से यहाँ पे क्लियर कर दिया। चलिए आज के इस टॉपिक को स्टार्ट करने के पहले ये एक ऐसा चीज है discount यानी कि छूट, जो हम जानते हैं। कहीं ना कहीं हम जब दुकान में खरीदने जाते हैं तो दुकानदार से हम ये पूछते ही हैं, दुकानदार भले 100 रुपए का बोले तो बोलेंगे भैया 90 रुपए में दे देना, कुछ discount नहीं है क्या? तो ये जो discount है कहीं ना कहीं हम इससे परिचित हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। आप एक बार इसको समझिए कि दुकानदार कैसे यहां पर discount देता है, क्योंकि उसका काम क्या है, उसका काम तो है भाई प्रॉफिट कमाना। लेकिन जब हम उससे बोल रहे हैं कि आप इसमें 10 रुपए कम करके दीजिए, वो 10 रुपए कम करके देता भी है। मतलब कहीं ना कहीं दुकानदार के नजरिए से यहाँ एक विन विन सिचुएशन है कि वो प्रॉफिट भी कमा रहा है, साथ ही साथ discount भी दे रहा है। तो सारी चीजें मैं यहां पर बताऊंगा। पहले प्योरली हम discount के क्वेश्चंस देखेंगे इस वीडियो में, साथ ही साथ फिर बाद में प्रॉफिट लॉस प्लस discount के सवाल कंबाइंड क्वेश्चन जो होता है वो भी हम देखेंगे। तो शुरू से लेकर आखिरी तक वीडियो को देखिएगा, क्योंकि यहां पर कहीं ना कहीं इसके ऊपर जब सवाल आता है, discount प्लस प्रॉफिट के ऊपर जब सवाल आता है तो एग्जाम में कभी-कभी हमसे बनता नहीं है। तो मैं यहां पर सारी चीजें सिंप्लीफाई करके प्रैक्टिकल एग्जांपल देकर आपको फॉर्मूलाज भी याद कराऊंगा। और अगर आपने परसेंटेज का फॉर्मूला यानी कि परसेंटेज का वीडियो अच्छे से देखा है तो ये discount आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि सारी चीजें कनेक्टेड है। ये जो discount यानी जो छूट है ये कहीं ना कहीं डिक्रीज परसेंट के फॉर्मूले के जैसा ही होता है। डिक्रीज यानी जब वैल्यू घटती है तो घटने पर जो वैल्यू थी, यानी किसमें जब कमी आती थी किसी वैल्यू में, प्रतिशत कमी की जो वैल्यू थी उसी के जैसा ही ये आपका छूट भी काम करता है, ठीक है। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं यहां से इस टॉपिक को, प्रॉफिट लॉस पार्ट 3 discount. देखिए discount का मतलब क्या होता है, इसको हमें पहले समझना जरूरी है। Discount का मतलब है भाई कि किसी वैल्यू पे हमें कुछ छूट प्रोवाइड हो रही है, तो जो वैल्यू उस पर लिखी हुई रहती है, जैसे कि सपोज करिए कि एक कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर एक नेम टैग लगा दिया जाता है और इस पे लिखा रहता है कि ये इतने का है, जैसे कि एमआरपी हो गया। तो ये जो लिखित लिखित वैल्यू है कि भाई ये इतने रुपया का है, जो लिखा हुआ वैल्यू है इसी को हम क्या कहते हैं, एमपी कहते हैं। एमपी का मतलब है mark price, मार्क्ड प्राइस, ठीक है। हिंदी वाले क्या लिखेंगे, अंकित मूल्य, अंकित मूल्य। तो जिस भी प्रोडक्ट पर जो वैल्यू लिखा हुआ है उस प्राइस को हम क्या कहते हैं, mark price, यानी कि अंकित मूल्य। अब अलग-अलग सवाल में इसका अलग-अलग नाम दिया रहता है। कहीं कहीं पे आपको दिखेगा mark price के जगह पे एमआरपी, इसका मतलब भी यही है। कहीं ना कहीं पे आपको दिखेगा प्रिंटेड प्राइस, तो इसका मतलब भी क्या है, तो mark price ही है, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको मिलेगा लेबल्ड प्राइस, लेबल्ड प्राइस, ठीक है, लेबल्ड प्राइस, तो इसका मतलब भी यही है, ठीक। और कहीं कहीं आपको मिल सकता है एडवर्टाइज्ड प्राइस, तो इसका मतलब भी यही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको विज्ञापित मूल्य मिल सकता है इस सवाल में, कहीं कहीं पे जो एडवर्टाइज्ड प्राइस है ये मिल सकता है, लेबल्ड प्राइस है, और जो प्रिंटेड प्राइस है, ये सारी चीजें जो है ये mark price ही होता है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में एमपी लिखेंगे। तो एमपी जहां भी मैंने लिखा है इसका मतलब क्या है, तो mark price है। चलिए अब देखिए, कभी भी हम कोई वस्तु को, सामान को खरीदने जाते हैं, मान लिए कि ये सौ रुपया का सामान है, तो सौ रुपया क्या है, इसका mark price है। सौ रुपया क्या है, तो mark price है। अगर हमने इसको कुछ कम दाम पे खरीदा तो बेचने वाले के नजरिए से ये सेलिंग प्राइस कहलाता है। और सपोज करिए कि आपने इसको नब्बे रुपया पे खरीदा, तो आप खुद ही बताइए कि discount कितना हुआ। Discount इस केस में जो मिल रहा है वो discount होता है दस रुपए का। अब भाई अगर आपने सौ रुपए के सामान को नब्बे रुपए में खरीदा तो बेचने वाले के लिए सेलिंग प्राइस है, तो कहीं ना कहीं हम ये बेचने वाले के नजरिए से इसको देखेंगे तो ये सेलिंग प्राइस है। तो यहां discount का फॉर्मूला होता है mark price minus selling price, ठीक। दस रुपए का आपको discount मिल रहा है तो सौ माइनस नब्बे करोगे, क्योंकि इनिशियल वैल्यू बढ़ा है तो कहीं ना कहीं डिक्रीज हो रहा है, तो mark price minus of selling price जो होता है ये discount होता है। लेकिन आपको ऐसा रट्टा नहीं मारना है कि हमेशा discount का मतलब क्या है, mark price minus selling price, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति इसको खरीद रहा है तो कहीं ना कहीं यही सेलिंग प्राइस उसके लिए तो कॉस्ट प्राइस होगा, तो वो तो बोलेगा भाई ये कॉस्ट प्राइस है, सेलिंग प्राइस थोड़ी है। तो आपको याद नहीं रखना है, बस फॉर्मूले में रिप्रेजेंट करने के लिए हमने एमपी माइनस एसपी लिखा है, बट समझ के रखिए कि जिस दाम पे बेचा गया वो है सेलिंग प्राइस, और जहां पे वो लिखा हुआ था वो कहीं ना कहीं वहां पर सौ रुपया लिखा था, तो ये इसका अंकित मूल्य। इन दोनों का जो डिफरेंस है यही इसका discount होता है। मतलब यहां पर दस, सौ माइनस नब्बे, सौ माइनस नब्बे करने पर दस रुपए का discount हुआ। अब discount percentage की मैं बात करूं, discount percentage की, तो अगेन परसेंटेज हमेशा किसके रेफरेंस पे निकलता है, तो प्रारंभिक मूल्य पर। तो जो discount मिला, discount, ठीक है, डिवाइडेड बाय, यदि मैं mark price करूं मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करूं तो हमारा परसेंटेज निकल जाएगा, क्योंकि आप दस रुपए की छूट किस पर दे रहे हैं, mark price पे दे रहे हो कि सेलिंग प्राइस पे? जाहिर सी बात है कि आप दस प्रतिशत की छूट इस पर दे रहे हो, तो दस डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय 100, तो कहीं ना कहीं 10% का ये आपका हो गया discount percentage. दो बातें क्लियर हो गई। Discount पर mark price, discount percentage हमेशा mark price में निकलता है, क्योंकि प्रतिशत हमेशा हमेशा ही हमेशा जो है प्रारंभिक मूल्य पर निकलेगा, तो ये जो 100 जो है ये प्रारंभिक मूल्य हो जाएगा। इस तरीके से discount निकलता है। अब यदि आपको यहां पर यह दे दिया जाए कि भाई mark price इतना और discount percentage इतना, तो क्या आप discount निकाल पाएंगे? कहीं ना कहीं इसको अरेंज करने पर यही मिलेगा कि discount का मतलब क्या हुआ, discount का मतलब हो गया इसको रीअरेंज करने पर कि mark price का कितना परसेंटेज है, discount percentage बटा 100। मतलब अगर मुझे 100 रुपए दे दे और बोले कि 10% का छूट है, तो मैं ये भी ब-, ये भी कह सकता हूं कि अगर 100 रुपए और 10% दे दिया जाए तो ये मैं कह सकता हूं कि discount में 10% की छूट है। और 10% किसका, तो mark price का। तो mark price का 10% जब माइनस करोगे तो माइनस का 10 होगा, यानी कहीं ना कहीं 10 माइनस करने के बाद जो सेलिंग प्राइस आएगा वो कहीं ना कहीं 90 हो जाएगा। तो इसी तरीके से हमारे फॉर्मूले बनते हैं। यहां पर जो discount मिल रहा है वो mark price का 10% है, तो 10% 100 का 10 रुपया हो गया। मतलब अगर आपको सेलिंग प्राइस ना देकर mark price और discount परसेंट दे दे तो आप क्या करेंगे, mark price का उतना परसेंटेज निकालेंगे, discount हो जाएगा, और discount माइनस करने पर कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस यहां पे निकल के आ जाएगा। ठीक, ये सारी बातें क्लियर हो गई। चलिए अब इसका फॉर्मूलाज आप लिख सकते हैं। पहला जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, discount का प्रतिशत क्या है, mark price minus selling price बटे mark price गुणे 100, यानी छूट की प्रतिशत है अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, जो कि क्या है, छूट है। यानी कि mark price minus selling price क्या है, तो discount है। और ये discount किस पर निकलता है, तो अंकित मूल्य पर, यानी mark price पर। तो उसका प्रतिशत निकालना है तो बटे में उससे डिवाइड करना पड़ेगा और मल्टीप्लाइड बाय 100 करना पड़ेगा। इस बात का आप नोट बना सकते हैं। तो discount percentage निकलना सीख लिया आपने। अब देखिए इसके बाद आपको समझना है कि सेलिंग प्राइस बराबर क्या हो जाएगा, discount प्रतिशत को माइनस करना mark price में। यानी अगर एक हमने discount परसेंट का एक छूट दिया तो कहीं ना कहीं mark price into hundred minus discount percent by hundred, इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं। तो अंकित मूल्य में 100 माइनस छूट प्रतिशत बटे 100 करोगे तो कहीं ना कहीं आपका सेलिंग प्राइस आ जाएगा। अब जैसे ही आप इस फॉर्मूले को देख रहे हैं तो इस फॉर्मूले को रिप्रेजेंट करने के तरीके अनेक हैं। ये चीज मैंने आपको पहले भी परसेंटेज में कवर करा के रखा हुआ है। यानी कि सपोज करिए कि मैंने कहा 20% का discount, तो इससे आपको आपके माइंड में क्या-क्या बातें आनी चाहिए कि सेलिंग प्राइस जो होगा वो mark price का सबसे पहली बात 20% का छूट देना है, तो mark price अपने आप में 100% होता है। 100% का मतलब 20% यदि हमने इसमें discount दिया तो बचा हुआ 80% आपका सेलिंग प्राइस होगा। ये पहला हो गया कंडीशन। या फिर आप इसको ऐसे लिख सकते हैं फॉर्मूला यूज करते हुए कि 100 माइनस अस्सी, सौ माइनस बीस बाय सौ यानी अस्सी बटा सौ हो जाएगा, ऐसे आप लिख सकते हैं। या फिर कोई बच्चा इसको mark price का 0.8% लिख सकता है, ठीक है। या फिर कोई बच्चा इसको ऐसा भी देख सकता है कि भाई अगर 20% का छूट है तो mark price में आपको पता है discount माइनस करने पर कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस आता है। मतलब अगर मैंने 100 रुपया मान लिया mark price को, 20% का discount है मतलब माइनस ट्वेंटी, इस केस में आपका जो सेलिंग प्राइस है वो 80 आ जाएगा। या फिर कोई बच्चा ऐसा भी कह सकता है कि 20% का मतलब होता है भाई एक बटा पांच। और जैसे ही मैंने देखा एक बटा पांच तो प्रारंभिक मूल्य जो है वो पांच बन जाता है। इस केस में प्रारंभिक मूल्य क्या होगा, mark price होगा, क्योंकि आप Discount जो देते हैं वो हमेशा mark price पे देते हैं। तो यहां पर ये पांच यूनिट का होगा और Discount पांच में एक यूनिट का Discount है, यानी माइनस करना, और माइनस करने के बाद जो रेशियो बनेगा वो चार अनुपात पांच का बन जाएगा सेलिंग प्राइस mark price का, ठीक। या फिर कोई बच्चा ऐसा भी कह सकता है कि सर मल्टीप्लीकेशन फैक्टर जो बन रहा है mark price में वो बन रहा है चार बटे पांच का, क्योंकि अगर पांच में एक की छूट है तो वैल्यू जो बचेगा वो चार बटे पांच बचेगा। तो mark price का चार बटे पांच हिस्सा जो है वो कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस बन जाएगा। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से मैं कुछ आसान आसान से सवाल लूंगा और आपको यहां पे बताना है discount percentage का वैल्यू, ठीक है। सिंपल सिंपल क्वेश्चन से मैं यहां पर स्टार्ट करूंगा और सारे क्वेश्चंस यानी कि Discount और प्रॉफिट लॉस के कंबाइंड क्वेश्चंस जो होते हैं वो भी मैं लूंगा आखिर में। चलिए पहले स्टार्ट करते हैं कुछ आसान सवाल से। सेलिंग प्राइस जो है स्मार्टफोन का वो है अट्ठारह हजार, which is marked at पच्चीस हजार। What is the discount percentage at the smartphone being sold? तो कोई वेबसाइट में आपको बोला गया कि पच्चीस हजार के कीमत वाले स्मार्टफोन को अगर अट्ठारह हजार रुपए में बेचा गया तो स्मार्टफोन की कितनी छूट है। मतलब आपको यहां पर दो चीजें दे दी गई, एक उसका mark price दे दिया गया, एक उसका सेलिंग प्राइस दे दिया गया। mark price पच्चीस हजार है, सेलिंग प्राइस अट्ठारह हजार है। आप ये बात जानते हैं, इस बात से आप वाकिफ है कि प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य का रेशियो यदि हम ले लें तो प्रतिशत में कोई चेंज नहीं होता। ये चीज आपके प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट में भी वैलिड था, initial value final value change करने पर परसेंट इंक्रीज परसेंटेज डिक्रीज में भी वैलिड था, और यहां पे mark price सेलिंग प्राइस के रेशियो को लेने से discount परसेंट में भी ये चीज वैलिड है। तो मैं यहां अट्ठारह और पच्चीस हजार लिखने के बजाय डायरेक्टली अट्ठारह अनुपात पच्चीस लिखेंगे। तो डायरेक्टली आपको बताना है यहां पर अब कि परसेंटेज कितना छूट मिला। हमको सात यूनिट का छूट मिल रहा है, कितने पर, तो पच्चीस। परसेंटेज Discount कितना हो गया, सेवन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव का कितना परसेंटेज है, मल्टीप्लाइड बाय सौ, तो पच्चीस गुणे चार है, मतलब कि अट्ठाईस परसेंटेज का यहां पे आपको Discount मिल रहा है। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा ट्वेंटी एट परसेंटेज। ठीक है, आसान सा सवाल है, आप सबसे बन गया होगा, मेरी उम्मीद यही है, क्योंकि मैंने काफी अच्छे से आपको समझाया है कि परसेंटेज Discount का मतलब होता क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ आसान आसान से सवाल लेंगे। एक पैकेट बिस्किट का जो कॉस्ट है वो सोलह रुपया है, लेकिन चार पैकेट को इकट्ठा अगर खरीदेंगे तो कहीं ना कहीं छप्पन रुपया मिलेगा। What is the effective discount percentage? मतलब एक पैकेट की बिस्किट की कीमत सोलह रुपया दी है, परंतु उसी के चार पैकेट इकट्ठा का करके एक पैक खरीदा जाए तो छप्पन रुपया पड़ता है। तो पैकेट की प्रभावी छूट प्रतिशत क्या है ये आपको बतानी है। ये छूट प्रतिशत होगा, इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना, टाइपिंग एरर है। अब देखिए यहां से आपको क्या बताना है कि mark price और सेलिंग प्राइस क्या है।
कहीं ना कहीं ये जो है सोलह रुपया, ये आपका mark price का काम कर रहा है। लेकिन ये सोलह रुपया कब है? जब आप एक एक पैकेट को अलग अलग करके खरीद रहे हैं। मतलब एक एक पैकेट को अलग अलग करके खरीदेंगे तो आपको यहाँ पे सोलह मल्टीप्लाइड बाय चार इतना वैल्यू का पड़ेगा, जो कि चौसठ रुपया है, सिक्सटी फोर रुपया। लेकिन चारों पैकेट को एक साथ खरीदने पर छप्पन रुपए का पड़ता है, जो कि एक पैक के बराबर है, और एक पैक में चार पैकेट कंबाइंड जब खरीद रहे हो तो छप्पन रुपए का पड़ रहा है। ऐसा होता ही है ट्रांजैक्शंस में, इकट्ठा खरीदने पे पैसे, पैसे कम लगते हैं, अलग-अलग खरीदते हो तो कहीं ना कहीं पैसे ज्यादा लगते हैं। ये सारी सेल्स के टेक्निक्स होते हैं। चलिए अब यहां से यहां अगर इसको सॉल्व किया जाए, चार से काटोगे तो कहीं ना कहीं यहां पर कितना आएगा, चौदह आएगा। दो से काटने पर कहीं ना कहीं यहाँ आठ और यहाँ पे सात आ रहा है। मतलब कि कुल मिलाकर देखा जाए तो परसेंटेज यानी कि सेलिंग प्राइस और mark price का आपके पास रेशियो है, तो परसेंटेज Discount तो निकाल ही सकते हैं कि एक का आपको Discount मिला कितने में, आठ में मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करोगे तो कहीं ना कहीं यहां पर साढ़े बारह परसेंटेज का आपको छूट मिल रहा है। ठीक, तो यानी कि डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा इस सवाल में। क्लियर है, बात समझ में आ गई यहां पर कैसे हम सॉल्व कर रहे हैं। तो आपको यहां पर ऐसे याद करके यानी रट्टा मार के नहीं रखना है कि mark price मिलेगा और सेलिंग प्राइस मिलेगा तो हम बताएंगे Discount क्या है। थोड़ा सा लॉजिकली सोचिए यहां पर कि अगर मैं ऐसा करूं तो Discount का काम कौन कर रहा है, यहां से मेरा जो वैल्यू आया वो Discount का काम कर रहा है। ये सोलह इंटू चार जो है ये mark price का काम कर रहा है, क्योंकि यहां पैसे ज्यादा लग रहे हैं और कम, यहां पे हम थोड़ा कम दाम पे खरीद पा रहे हैं। मतलब कहीं ना कहीं हमें एक यूनिट का Discount मिल रहा है आठ यूनिट में जब हम इकट्ठा एक साथ चारों पैकेट को खरीदे। तो कहीं ना कहीं आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि mark price क्या है, सेलिंग प्राइस क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, the selling price of an article is rupees this much, the discount is fifteen percent, what is the selling price if the discount is twenty five percentage. अब देखिए किसी वस्तु की विक्रय मूल्य है, है आठ सौ सोलह रुपया, यदि पंद्रह प्रतिशत की छूट दी जाती है, अब पच्चीस प्रतिशत की छूट दी जाए तो विक्रय मूल्य क्या होगी। अब यहां से कुछ चीजों को आप समझना चालू करिए। जब लाभ प्रतिशत पे इस तरीके का सवाल बनता था तो हमने क्रय मूल्य को सौ मान के सॉल्व किया था, लेकिन यहां पर जब बोल रहा है कि पहले पंद्रह प्रतिशत की छूट है, सेकंड वाले में पच्चीस प्रतिशत की छूट है, पहले वाले में सेलिंग प्राइस दिया तो दूसरे वाले में सेलिंग प्राइस क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, आपको समझना यह है कि mark price जो है, mark price जो है वो कहीं ना कहीं कितना होता है, तो हंड्रेड परसेंटेज होता है। इस चीज को आप नोट करके रखेंगे। फर्स्ट केस में हमने क्या किया, फिफ्टीन परसेंटेज का Discount दिया और फिफ्टीन परसेंटेज का Discount देने से एटी फाइव परसेंट हमारा सेलिंग प्राइस होगा। और इसका वैल्यू सवाल में दिया हुआ है, इसका वैल्यू कितना है, तो इसका वैल्यू है आठ सौ सोलह रुपया। सेकेंड केस में बोल रहा है कि भाई अगर मैं यहां पर ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का Discount दे दूं तो सौ परसेंट mark price था, ट्वेंटी फाइव परसेंट Discount दे दोगे तो अब सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव परसेंट। और आपसे यही तो पूछ रहा है कि इसका दाम बताइए, सेलिंग प्राइस बताइए। तो आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि अगर यहाँ आठ सौ सोलह रुपया दिया हुआ है, ये आठ सौ सोलह रुपया क्या है, तो विक्रय मूल्य है। कब का विक्रय मूल्य है कि जब पंद्रह परसेंटेज का Discount दिया जा रहा है। अब सवाल ये पूछ रहा है पच्चीस परसेंट के Discount होने पर सेलिंग प्राइस क्या आएगा, तो जो आपका अंकित मूल्य है ये तो चेंज नहीं हो रहा है, ये तो 100% का 100% है, बस चेंज क्या हो रहा है, सेलिंग प्राइस। तो इस चीज पे ऊपर ध्यान देंगे। अब 85 का वैल्यू इतना है तो 75 का वैल्यू कितना है कैसे निकालोगे, इसको हमने कई बार देखा है। 816 बटे 85 करोगे तो कहीं ना कहीं एक परसेंटेज का मान आएगा, और हमें 75% निकालना था तो 75 से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अगर मैं 5 से सॉल्व काटूं इसको तो यहाँ पे 17 आ जाएगा, यहाँ पे 15 आ जाएगा। 17 से इसको काटेंगे तो 4 बार 68 आ गया, 68 के बाद कहीं ना कहीं 136 आ रहा है जो कि 8 बार कटेगा। 15 से 8 को गुणा यानी कि इसको मल्टीप्लाई करने पर 600 और 120 यानी 720 वैल्यू आ जाएगा, 720 है ना। 720 रुपया जो है ये सही उत्तर हो जाएगा। B is the correct answer for this question. आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा और आपका कॉन्सेप्ट जो है कहीं ना कहीं बड़ा होगा। मैंने कई बार आपको बताया जो क्वेश्चन है वो डिसाइड करता है कि हमें कौन सा फॉर्मेट यूज करना है। जब सेलिंग प्राइस के ऊपर था तो मैंने 15% के बाद देखा कि यहाँ 85% है सेलिंग प्राइस और 25% छूट का मतलब यहाँ पे 75%। तो ये ज्यादा हमको यहाँ पर आसानी से सॉल्व करने को उत्तर दे रहा है। तो इसलिए यहाँ पर पाँच अलग-अलग तरीके हैं जो मैंने बताया यहाँ पर उस फॉर्मूले को यूज करने का, उसमें से इस तरीके को हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिया हुआ an article costs rupees sixty four by giving a discount of twenty percentage, what is the original price. किसी वस्तु पे 20% की छूट देने के बाद उसका दाम जो है 64 हो जाता है। तो बताना है कि उसकी अंकित मूल्य क्या है। सेलिंग प्राइस क्या होता है भाई? सेलिंग प्राइस जो है, सेलिंग प्राइस होता है mark price में 100 माइनस discount percentage को माइनस करने के बाद जो वैल्यू आया, यही होता है। तो जब यहाँ पर बोला गया कि सेलिंग प्राइस इतने का हो गया मतलब 64, पहले क्या था ये निकालना है, और हमने जो discount दिया वो कहीं ना कहीं 20% का discount दिया, और 20% discount देने का मतलब 100 माइनस 20 कर देना, मतलब इसका 80% मान जो है वो इतना है। सॉल्व करिए, बताइए mark price कितना हो जाएगा। जीरो जीरो कट जाएगा, 8 के 8 गुना है ये, मतलब mark price जो है कहीं ना कहीं कितना है तो 80 रुपया है। ठीक है, आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि सेलिंग प्राइस जो है वो 80% होगा, तो 80% का वैल्यू जो है, क्योंकि 20% का छूट यदि दे रहे हो तो कहीं ना कहीं अस्सी परसेंटेज, एट्टी परसेंटेज का जो वैल्यू है वो 64 होगा, और mark price अपना 100% होता है, तो ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं 64 बटा अस्सी multiplied by hundred, ultimately same answer आएगा जो कि कितना है 80 है। फिर से दो जीरो कट जाएँगे, यहाँ पर 8 आएगा, 80 रुपए जो है आपका 100% का वैल्यू हो जाएगा। ठीक है, तो आसान आसान से सवाल मैंने यहाँ पर जानबूझ के डाला है ताकि आपको discount समझ में आए। धीरे धीरे करके सारे क्वेश्चंस पे आपको कराऊँगा, ठीक है, और सारा कॉन्सेप्ट कवर होगा। जैसे कि देखिए यहाँ दिया हुआ है find the discount percentage buy 3 get 2 free offer, यानी 3 खरीदने पर 2 मुफ्त ऑफर में प्राप्त छूट का प्रतिशत क्या आपको बताना है। देखिए आप कई बार यहां पर शॉपिंग करने जाते हैं, टी शर्ट खरीदते हैं, ड्रेस वगैरह खरीदते हैं या कोई बर्तन वगैरह खरीदते हैं, तमाम तरीके की चीजें हम खरीदते हैं। वहां पे कहीं ना कहीं इस तरीके के लैंग्वेज यूज होता है। वहां पे लिखा रहता है ऑफर तीन खरीदने पर दो मुफ्त, buy three get two free. इसका मतलब क्या है, जब हम तीन खरीदते हैं यानी हम तीन के पैसे देते हैं तो वहां से हमें पांच आर्टिकल मिलते हैं, पांच वस्तुएं मिलते हैं। मतलब कुछ ना कहीं ना कहीं आपको यह समझना होगा कि इस तरीके के क्वेश्चन में आपका जो सेलिंग प्राइस लगता है वो तीन आर्टिकल का लगता है और जो हमें मिलता है वो टोटल पांच वस्तुएं मिलती है। तो Discount एक्चुअली जो होता है वो दो का होता है। ये फ्री वाला जो पार्ट है वो कहीं ना कहीं क्या है, वो Discount का काम कर रहा है, करेक्ट है। अब आप खुद ही बताइए कि परसेंटेज Discount कितने का हुआ। परसेंटेज Discount होता है जितने का Discount मिला बटे यहां पर जो है पांच मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, यानी कि कहीं ना कहीं आप देखोगे तो यहां पे फोर्टी परसेंटेज का Discount मिल रहा है, चालीस प्रतिशत। क्लियर है? इस तरीके के Discount प्रतिशत कैसे निकालना है, क्योंकि तीन का तो पैसा हम दे रहे हैं, जिसका पैसा हम देते हैं वही क्या होता है, सेलिंग प्राइस होती है। और जो वस्तु हमें मिली वो तो पांच वस्तुओं के बराबर का मूल्य है, मतलब कि पांच वस्तुओं के बराबर का मूल्य जो था वो अंकित मूल्य के जैसा काम करेगा। दो वस्तुएं फ्री में मिल गई तो दो वस्तुएं क्या है, वो Discount है, और जो पैसा हमने पे किया वो सेलिंग प्राइस है। मतलब दो का Discount है पांच में, तो दो बटा पांच मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। एसपी और एमपी का रेशियो जो हो जाएगा वो इस तरीके से आपको लिखना होगा कि एसपी जो है, सेलिंग प्राइस जो है वो क्या है, mark price का तीन बटा पांच, क्योंकि पांच में से दो आपको छूट पे मिल रहा है, तो अगर ये तीन बटा पांच हिस्सा जो है वो आपका सेलिंग प्राइस हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, अगर ये सवाल समझ में आ गया तो बताइए इसका उत्तर क्या होगा। कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि बताइए buy four get one free का उत्तर क्या होगा। बाय फोर यानी चार खरीदने पर एक मुफ्त पर छूट का प्रतिशत क्या है। दो चीजें आपको यहां बताना है, एक तो छूट का प्रतिशत और दूसरा आप लिखेंगे कमेंट सेक्शन में एसपी इस टू एमपी का रेशियो। मैं चेक करूंगा कितने लोगों ने इसका सही उत्तर दिया है। परसेंटेज Discount जो है कितना है और एसपी एमपी का रेशियो क्या है आपको बताना है। मैं चेक करूंगा कि कितने लोगों ने इसका उत्तर सही दिया है। ठीक है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। मैंने जानबूझ के एक और सवाल ऐसा लिया है कि आप लोग कितना समझ में आया जो बातें मैंने अभी यहां पर बताई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से अब हम पढ़ेंगे successive discount परसेंट यानी क्रमिक छूट। यहां पर जो पहला सवाल मैंने लिया था, दो तीन सवाल जो मैंने लिया, यहां पर एक ही बार आपको छूट दिया जा रहा था, लेकिन successive discount percentage जो है कहीं ना कहीं सक्सेसिव परसेंट चेंज के जैसा ही है, यानी एक बार आपको Discount देने के बाद उसके बाद फिर से एक और बार आपको Discount मिलता है। उस केस में क्या करना है ये हमको समझना होगा। देखिए इसमें क्या है कि सपोज करिए कि आपको यहां सेलिंग प्राइस और mark price दिया हुआ है, यहां पर यदि आपको सक्सेसिवली पहले डी वन परसेंट का Discount दिया और जो वैल्यू आया उसमें फिर से डी टू परसेंट का Discount दिया, तो फॉर्मूला कुछ ऐसा दिखता है। कहीं ना कहीं परसेंटेज डिक्रीज में आपको समझना होगा कि जब सक्सेसिव परसेंट मैंने बताया था तो लगभग ऐसा ही दिखता है, यानी कि सौ में डी वन परसेंटेज का Discount दोगे तो कहीं ना कहीं hundred minus D one by hundred बचेगा, और डी टू परसेंट का Discount दोगे तो multiplied by hundred minus D two by hundred, इसी तरीके से वैल्यू आएगा। ठीक, अब आपसे यदि ये पूछा जाए कि इन दोनों सक्सेसिव परसेंटेज discount के बराबर एक discount प्रतिशत क्या है, तो दो दो बार क्यों discount देना है? आप डायरेक्टली बताइए एक discount जिससे कि दोनों discount एक साथ मिल जाए, तो उसका वैल्यू है भाई D one plus D two minus D one D two by hundred. कैसे आया, कुछ लोग को सवाल हो सकता है। तो देखिए मैंने आपको ये बता के रखा है कि जब भी x और y percent से कोई वैल्यू चेंज होता है तो परसेंटेज नेट चेंज का फॉर्मूला होता है x plus y plus X Y by hundred. ये मैंने आपको बता के रखा हुआ है कि नहीं, जिसमें कि आप ये देखेंगे कि पहली बार जब आपने कम किया तो डी वन से कम किया, यानी x का वैल्यू है माइनस का डी वन, और यहाँ पर मैंने जो कम किया y है, ये कहीं ना कहीं माइनस का डी टू है, तो x, x जो है वो ये माइनस डी वन के जैसा है, y जो है माइनस डी टू के जैसा है। तो x और y के जगह मैं डी वन डी टू डाल सकता हूं, क्योंकि जब इंक्रीज होता है तो वहां पर प्लस वैल्यू और जब डिक्रीज होता है वहां पे माइनस वैल्यू डालते हैं। तो डिक्रीज हो रहा है तो मुझे यहां माइनस डालना होगा, तो ये माइनस का डी वन बनेगा और यहां पर भी माइनस का डी टू बनेगा, और यहां माइनस इंटू माइनस, दो ऋणात्मक संख्याओं के गुणनफल करने से एक धनात्मक संख्या निकलती है, तो यहां प्लस का डी वन डी टू बटा सौ होगा। तो अगर आप इस फॉर्मूले को गौर से देखें तो जहां जहां माइनस लिखा है वहां वहां पे प्लस आ गया, जहां जहां प्लस लिखा है वहां पे माइनस आ गया। तो कहीं ना कहीं यहां पर क्या हुआ है, ये माइनस का already it is been taken care. जब आप इस फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे तो ओवरऑल वैल्यू नेगेटिव आएगी, जो कि आपको क्या बताता है कि इतने प्रतिशत का डिक्रीज हुआ। लेकिन यहां पर आपको ऐसा नेगेटिव पॉजिटिव नहीं लिखना है, डायरेक्टली जो वैल्यू दिया, जैसे 20% और 30%, तो आप यहां 20 डालोगे 30 डालोगे, माइनस बीस इंटू तीस बटा सौ पॉजिटिव में लिखोगे, ओवरऑल वैल्यू भी पॉजिटिव आएगा। तो ये ओवरऑल आपको नेट discount percentage का फॉर्मूला है ये कि इतना discount हो रहा है, ठीक है। तो आप डायरेक्टली इसी फॉर्मूले से बनकर ये बना है, लेकिन यहां पर हम साइन कन्वेंशंस फॉलो करते हैं, यहां पे ऑलरेडी वो चीज फॉलो की गई है तो इसी से ही फॉर्मूला बना है। तो यहां आपको पॉजिटिव वैल्यू डालना है, आंसर भी पॉजिटिव आएगा, लेकिन वो आपको बताता है कि ओवरऑल इतने परसेंट से इसको कम करना है, यानी कि ओवरऑल discount percentage इतने का है। क्लियर? चलिए कुछ सवालों के जरिए समझेंगे इस बात को। अब जैसे दिया हुआ है कि यहां पर giving two successive discount of 40 percentage is equal to giving one discount of how much. दो उत्तरोत्तर यदि 40% की छूट बराबर एक प्रतिशत छूट के बराबर क्या होती है। तो देखिए यहां से आप या तो फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, वो होता है भाई, अ, D one plus D two minus D one D two बटा सौ, यही होता है परसेंटेज नेट discount, करेक्ट। तो यहां से कितने का discount मिल रहा है, तो आपका जवाब होगा 40 का, तो यहां पे 40 प्लस 40 होगा, माइनस चालीस इंटू चालीस होगा, ठीक है, और बटे में 100 आ जाएगा, तो दो जीरोस यहां से कट जाएंगे, 40 प्लस 40 होता है 80, इसमें माइनस का 16 करोगे तो कहीं ना कहीं यहां पर 64% का discount ओवरऑल हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए अब यहां से ओवरऑल discount percentage ये है 64% का। अब इसमें अगर आप फॉर्मूला ही यूज नहीं करना चाहते, विदाउट फॉर्मूला सब करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी मैं आपको तरकीब बता के रखता हूं, ठीक है। आपको यहां पे पता चल गया कि ओवरऑल discount कितना है 64% का। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि अगर हम यहां पर 40% का discount दे रहे हैं तो सेलिंग प्राइस क्या होगा?
mark price का, mark price का कितना हो जाएगा? mark price का अगर 40% का discount दिए तो 60% हो जाएगा, करेक्ट। एक बार और 40% का discount दोगे तो इस चालीस पर, साठ परसेंट में 40% और कम होगा, यानी 60% का 60% बच जाएगा। 60% के 60% का मतलब क्या होता है, अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करना होगा। ये परसेंटेज की जगह पे मैं बटा सौ लिख सकता हूं, दो जीरोस, इन दोनों जीरोस को काट देंगे, यानी कुल मिला के mark price का कितना परसेंटेज बचा है, तो सिक्स इंटू सिक्स यानी थर्टी सिक्स परसेंटेज बचा है। अगर mark price का थर्टी सिक्स परसेंटेज बराबर सेलिंग प्राइस है, मतलब आपने जो discount दिया होगा वो इस 100 में कितने का डिफरेंस आया, तो 64 का। 100 से इसका डिफरेंस कितना है, 64% का। मतलब mark price इतना कम हुआ है, 64% कम हुआ है, तब जाके इतना बना। मतलब ओवरऑल जो discount है, एक discount जो इसके बराबर है वो है 64 का। Clear? With formula, without formula भी आप इसको यूज कर सकते हैं। successive percentage change discount के फॉर्मूले के बगैर भी आप डायरेक्टली इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए यहां दिया हुआ है अगला सवाल, on a machine there is 10% trade discount on the mark price of rupees two lakh fifty thousand, but the machine is sold for two lakh sixteen thousand after giving a cash discount. What is the amount of cash discount? तो देखिए, एक मशीन पर अंकित मूल्य था 2,50,000 का, 10% की छूट दी जाती है, परंतु नकद छूट देने के बाद मशीन को 2,16,000 रुपए पर बेचा जाता है। तो नकद छूट का कितना प्रतिशत है ये आपको बताना है। मतलब देखिए, आपके पास जो फॉर्मूला है उस फॉर्मूले के जरिए आप इसको सॉल्व करेंगे तो बेस्ट है। सेलिंग प्राइस बराबर जो होता है mark price into hundred minus D one percent का discount into hundred minus D two percentage का discount. बिना फॉर्मूले के भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको कॉन्सेप्ट सारी चीजें क्लियर है तो। सबसे पहली बात, इतने का मूल्य हो गया, इतने का मूल्य था, तो ये हजार हजार तो कट होना ही है। यहां पर 250 लिख लेते हैं और आगे के 3000, इस 216 के आगे के 3 जो हजार वाला जीरोस है उससे कट जाएंगे, ठीक है। पहला discount दिया 10% का तो बचा 90%, और दूसरा discount एक और इसमें दिया गया नकद, उसका वैल्यू हमको निकालना है, तो 100 minus D two by hundred को मैं एज it is यहाँ पे ऐसा ही का ऐसा रखूंगा अभी के लिए, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करके देखिए कितना वैल्यू आ रहा है। अगर मैं इस जीरो जीरो को काटूं, ठीक है, तो ये कट जाएगा, इस जीरो जीरो को भी काटा जा सकता है। नौ से, 9 से इसको काटा जाए तो 24 बार कटेगा, मतलब यहां पर जो वैल्यू आ रहा है वो कहीं ना कहीं 4% ही आना चाहिए। अगर देखिए, क्योंकि पूरा अगर कट करेंगे तो यहां से ये 25 जो है इस वाले 100 को, अंदर वाले 100 को 4 बार काटेगा, ये 4 यहां जाएगा, 24 से मल्टीप्लाई होगा तो कहीं ना कहीं 96 आ रहा है। और दूसरा discount जो है 100 माइनस डी टू का है, और डी टू का वैल्यू यहां से कितना आएगा तो 4% का आएगा, यानी ओवरऑल जो दूसरा discount है वो कितना है तो 4% का है। क्लियर, बात समझ में आ गई कैसे हमें सॉल्व करना है। तो इस फॉर्मूले में कोई भी वैल्यू, सेलिंग प्राइस दिया, mark price दिया, डी वन दिया, डी टू नहीं दिया, तो आप यहां पर बाकी तीन वैल्यूज डाल के चौथा वैल्यू डाल सकते हैं। कभी-कभी सेलिंग प्राइस दिया जा सकता है, दोनों discount दिया जा सकता है, उस केस में mark price निकाल लेना, ठीक है। तो चारों में से कोई तीन चीज दिया तो आप इसके जरिए उसको निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। On an item there is 5% cash discount on mark price. After additional season discount there is 20,900. How much was the season discount? मतलब देखिए 25,000 का कोई आर्टिकल था जिसमें 5% की नकदी छूट दी गई थी और सीजन Discount और देने के बाद इसका दाम जो है वो कहीं ना कहीं 20,900 रुपया हो गया। तो बेच सीजन Discount कितना है प्रतिशत में ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। सेम सवाल है, वैल्यूज चेंज है, तो इस सवाल को मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं। मैं देखूंगा कितने लोगों ने कमेंट सेक्शन में इसका सही उत्तर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Shopkeeper offers 15% discount on all the plastic toys. He offers further discount of 4% and reduce the price to those customer who pays the cash, uh, cash. What does the customer have to pay for the case of 200 rupees toy? देखिए एक दुकानदार ने प्लास्टिक के खिलौनों पर क्या किया, 15% की छूट दी और वह ग्राहक को कम कीमत पर 4% की छूट और प्रदान करता है, ठीक है। तो जो नगद भुगतान करते हैं उनके लिए 200 रुपया में अगर खिलौने के मामले में एक ग्राहक को कितना भुगतान करेगा, तो 200 रुपए का खिलौना है, mark price यानी कि ये है, जो खिलौने की दाम है ये क्या हो जाएगी भाई, ये हो जाएगा आपका mark price. और पहली बात ये है, अगर ये mark price है तो आपको निकालना क्या है कि कितने का भुगतान करना पड़ेगा, यानी सेलिंग प्राइस आपको निकालना है। तो 200 रुपया तो mark price हो गया। पहला जो Discount आपने दिया वो 15% का दिया, 15% Discount देने का मतलब अब उसका 85% बचेगा, 85%, मतलब यहाँ पे कहीं ना कहीं 85/100 होगा। ये स्टेप समझ में आया। 15% का Discount है तो 100 माइनस 15, 85/100 आएगा। दूसरा जो Discount हो रहा है कहीं ना कहीं 4% का हो रहा है, तो भाई यहां पर अगर 4% का Discount हो रहा है, आपसे यही ना पूछ रहा है कि अगर 200 रुपए का सामान है उसको 15% का छूट और 4% की छूट देने के बाद कितने में खरीदना होगा, तो कहीं ना कहीं आपसे यही पूछ रहा है कि कितना पैसा देना होगा, तो कहीं ना कहीं 96 डिवाइडेड बाय 100 इतना ही वैल्यू बचेगा, ठीक। अब इसको सॉल्व करिए। जैसे ही हम इसको सॉल्व करते हैं तो दो जीरोस यहां से कट जाएंगे, ये दोनों जीरोस जो है इन दोनों जीरो को काट देंगे, ठीक है। दो इंटू इतना करने पर 170 होता है, तो एक शून्य तो इससे कट जाएगा, 96 यहां पर ऊपर में आ रहा है, चलिए ठीक है, इसको 96 से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो कहीं ना कहीं दशमलव के आगे एक दो आएगा, क्योंकि सात इंटू छह जो होता है 42 होता है और यहां पर दशमलव है तो यहां पर दशमलव लगेगा। तो पूरा सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है, 163.2 वाला उत्तर होगा क्योंकि दशमलव के बाद दो केवल एक ही ऑप्शन में, तो कहीं ना कहीं यूनिट डिजिट से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A shopkeeper purchased a chair of mark price rupees 600. After getting two discounts of 15% and 20%, he invested twenty percent, 20 rupees on transport and sold it for 545. What is his pri-, uh, profit percentage? मतलब देखिए 600 रुपए पर अंकित मूल्य था, अंकित मूल्य पर था कोई वस्तु, इसमें इसने दो क्रमिक छूट यानी कि 15% और 20% की दो क्रमिक छूट लेने के बाद उसने उसको खरीदा।
और साथ में क्या किया, परिवहन पर उसने अट्ठाईस रुपए खर्च किए और खर्च करने के बाद उसको पांच सौ पैंतालीस रुपए पर बेच दिया। तो बताना है कि तदनुसार उसको लाभ कितना हुआ। मतलब समझिए यहां पर क्या हो रहा है। मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया था कि यहां से अगर ये छह सौ रुपए का mark price है, इसमें दो discount दिए गए, दो discount दिए गए और ये दो discount में से एक पंद्रह परसेंटेज का है और दूसरा कहीं ना कहीं बीस परसेंट का। दोनों discount देने के बाद यहां सेलिंग प्राइस आना चाहिए, लेकिन आप इसको ऐसा याद मत करके रखिए क्योंकि जो बेचने वाला है उसके लिए सेलिंग प्राइस है, लेकिन यहां पर कोई व्यक्ति इसको खरीद रहा है, यानी छह सौ रुपए पर इतना इतना जब छूट हो गया उसके बाद वो उसको खरीद रहा है, तो उस वस, उस व्यक्ति के नजरिए से देखोगे तो ये उसका कॉस्ट प्राइस होगा। अब उसने क्या किया, इस कॉस्ट प्राइस में फिर अट्ठाईस रुपए जोड़े, अट्ठाईस रुपए जोड़े तो कुछ ना कुछ कॉस्ट प्राइस आएगा, और फिर ये इसको कितने पर बेच रहा है, तो यहां पर ये इसको पांच सौ पैंतालीस रुपया पर बेच रहा है। तो आपको बताना है कि यहां पर उसने परसेंटेज प्रॉफिट कितना कमाया, ये बताना है। सवाल समझ में आ गया? तो बताइए भाई कितना होगा उत्तर। सबसे पहले तो आपको ये वैल्यू निकालना होगा, तो 600 में 20% कम करना और 15% कम करने पर ये वैल्यू आएगा, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, 600 का 80%, 80% मतलब आठ बटे दस, और 600 का 15% कम करना यानी कि 85 बटा सौ कर देना। क्लियर? तो बताइए इसका उत्तर कितना होगा। तो यहां से दो जीरोस इस, इन दोनों जीरोस से कट जाएंगे, ठीक है। अगर मैं इसको काटूं कहीं ना कहीं 10 से, तो 5 है इसमें, 5 इस पचासी को 17 बार काटेगा, 2 कहीं ना कहीं इसको काट देगा 3 बार। तो अब जो इसका वैल्यू आएगा वो आएगा तीन इंटू आठ इंटू सत्रह, यानी कि चौबीस मल्टीप्लाइड बाय सत्रह हो रहा है, सत्रह इंटू चार होता है अड़सठ, तो यहां पर आठ आएगा, सत्रह इंटू दो चौंतीस होता है, चौंतीस में यदि मैं छह जोड़ू तो कहीं ना कहीं चालीस आ जाएगा, चार सौ आठ रुपया। मतलब टोटल उसने इसको चार सौ आठ रुपए पे खरीदा था। कॉस्ट प्राइस जो था वो कितना था, चार सौ आठ रुपए। इसमें अगर अट्ठाईस रुपए जोड़ दिया जाए तो कहीं ना कहीं चार सौ छत्तीस रुपये होगा, फोर थर्टी सिक्स रुपीज। और फोर थर्टी सिक्स रुपीज में खरीद कर इतने में बेच रहा है। अब आप खुद ही बताइए, हमको ये पता है कि हमें तो परसेंटेज निकालना है ना, तो प्रारंभिक मूल्य अंतिम मूल्य को अगर मैं एक सौ नौ से काटूं, ये एक सौ नौ से इसको काटूं, एक सौ नौ से इसको काटूं, तो ये चार अनुपात ये बन जाएगा पांच। अगर आपने चार रुपए पे किसी चीज को खरीदकर पांच में बेचा तो परसेंटेज प्रॉफिट निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि प्रारंभिक मूल्य अंतिम मूल्य का रेशियो लेने से परसेंटेज में कोई चेंज नहीं होता। अगर एक सौ नौ का चार गुना है, ये एक सौ नौ का पांच गुना, मैं एक सौ नौ से दोनों को काट देता हूं तो परसेंटेज प्रॉफिट निकल जाएगा। परसेंटेज प्रॉफिट कितने का हुआ, एक का प्रॉफिट हो रहा है चार में, तो एक बटे चार मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड होगा, जो कि कितना आ रहा है, तो ट्वेंटी फाइव परसेंटेज प्रॉफिट होगा। क्लियर? तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है। बात समझ में आ गई यहां तक सब?
ठीक है, तो ये चीज आप याद करके मत रखिए कि यहाँ पर कहीं ना कहीं अगर इसको माइनस करने पर सेलिंग प्राइस आता है, क्योंकि खरीदने वाले के नजरिए से अगर सवाल बने तो कहीं ना कहीं यही क्या होगा, ये कॉस्ट प्राइस बन जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए successive discount में ही हम यहां से समझेंगे कि अगर तीन तीन बार हम प्रतिशत discount दे रहे हैं, यानी कि एक बार हमने छूट दी किसी प्रतिशत की, फिर से एक बार दिया, फिर से एक बार दिया, तो कहीं ना कहीं इस तरीके का फॉर्मूला इसमें बनेगा। इसमें भी यदि आप नेट परसेंट discount एक बार में निकालना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं D one plus D two plus D three minus का आ जाएगा यहाँ D one D two plus D two D three plus D three D one divided by hundred plus यहाँ पे D one D two D three divided by दस हजार आएगा। तो ये भी आपके कहीं ना कहीं कहां से आया है, तो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के फॉर्मूले से आया है, परसेंटेज successive परसेंटेज चेंज। ठीक है, तो ये फॉर्मूला भी मैंने वहां कवर करके रखा है, तो उसी फॉर्मूले से बना है साइन कन्वेंशन, सारी चीजें जो मैंने आपको दो वाले में बताया वही चीज यहाँ पे भी एप्लीकेबल है। चलिए अब इससे कुछ रिलेटेड सवाल देखते हैं। जैसे कि यहाँ दिया हुआ है a single discount of 10%, 20% and 25% is equal to 10% और साथ में आपको देना है 20% और 25% के तीन क्रमिक छूट के बराबर एक छूट कितना होगा ये बताना है। तो देखिए परसेंटेज नेट discount आपको निकालना है, परसेंटेज नेट discount. तो आपको बस ये याद रखना है कि तीन discount दिया गया तो D one plus D two plus D three करना होगा पहले, माइनस करना होगा D one D two plus D two D three plus D three D one बटे में सौ आ जाएगा और प्लस में लास्ट में आ जाएगा D one D two D three बटे में आ जाएगा दस हजार। क्लियर? अब यदि इसको सॉल्व करते हैं तो D one plus D two plus D three बताइए क्या होगा, दस प्लस बीस हो गया तीस, तीस में पच्चीस जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं पचपन आ जाएगा। यहाँ पे माइनस में देखोगे तो डी वन डी टू है, यानी दस इंटू बीस करोगे तो दो सौ आएगा, प्लस बीस इंटू पच्चीस करोगे तो पांच सौ, और प्लस में पहले आखिरी को मल्टीप्लाई करना है डी थ्री डी वन को तो कहीं ना कहीं टू फिफ्टी आएगा। ठीक है, डिवाइडेड बाय कितना है तो हंड्रेड, और आगे यहाँ पे दस मल्टीप्लाइड बाय बीस मल्टीप्लाइड बाय पच्चीस और डिवाइडेड बाय कितना है यहाँ पर, अगेन यहाँ पर डिवाइडेड बाय दस हजार आ जाएगा, टेन थाउजेंड। क्लियर? अब इसको सॉल्व करना है तो समझना होगा यहाँ पर कि वैल्यूज कितने आ रहे हैं। सबसे पहले ये तो 55 तो क्लियर है, तीनों को जोड़ने पर आया था, माइनस के आगे क्या चल रहा है, 200 प्लस 500 700 होता है, 700 में 250 जोड़ोगे तो 950 आएगा, 950 डिवाइडेड बाय 100 9.5 हो जाएगा। और इस प्लस के आगे कितना वैल्यू, दो जीरोस तो ऐसे ही कट जाएंगे, दो इंटू पचास, दो इंटू पच्चीस पचास होता है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं टू आ रहा है, मतलब ये हाफ है, हाफ का वैल्यू 0.5 होता है। 0.5 को अगर मैं इसमें जोड़ूं तो माइनस का 9 बचेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक माइनस है एक प्लस है तो माइनस करना होगा, और नेगेटिव वैल्यू बड़ा है मतलब ओवरऑल माइनस का 9 हो गया। इसमें 9 को घटाओगे तो कहीं ना कहीं 46% का discount आ रहा है। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर है। ये हो गया भाई successive discount percentage का फॉर्मूला यूज करके कैसे सॉल्व करना है। अब विदाउट फॉर्मूला अगर चाहते हो तो इसकी कोई जरूरत नहीं है, आपको बस कॉन्सेप्ट याद करना है सेलिंग प्राइस और discount का। तो मैं उस कॉन्सेप्ट के जरिए भी आपको बता देता हूं कि सेलिंग प्राइस होता क्या है, mark price में discount percentage माइनस करना। तो 10% माइनस करोगे तो 9/10 बचेगा, बीस परसेंट माइनस करने का मतलब चार बटा पांच बचेगा, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट का वैल्यू वन बाय फाइव होता है, तो एट्टी परसेंट बचेगा, यानी one minus one by five जो कि four by five. Twenty five percent minus करने पर वैल्यू जो बचेगा वो बचेगा थ्री फोर्थ वैल्यू। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। तो फोर से इस फोर को कट कर लेते हैं, ठीक है। और अब ये जो वैल्यू आ रहा है वो कितना आ रहा है, ये बन रहा है mark price का नाइन इंटू थ्री हो गया ट्वेंटी सेवन डिवाइडेड बाय फिफ्टी। अगर मैं इसे सौ बना दूं, नीचे वाले को सौ बनाने का मतलब मल्टीप्लाइड बाय टू करना, तो ऊपर में भी मल्टीप्लाइड बाय टू होगा। अब mark price का अगर यहां पर सौ है तो ये फिफ्टी फोर हुआ, यानी कहने का मतलब यह है कि mark price का कितना परसेंट बचा, तो फिफ्टी फोर परसेंट बचा। यदि फिफ्टी फोर परसेंटेज बचा हुआ है मतलब तीनों discount जो है वो कहीं ना कहीं फोर्टी सिक्स परसेंट के discount के बराबर होगा। अगर फिफ्टी फोर परसेंट बचा हुआ है मतलब discount कितने का दिया होगा, फोर्टी सिक्स परसेंट का दिया होगा। इस तरीके से भी आप इसको देख सकते हैं कि mark price का फिफ्टी फोर परसेंट सेलिंग प्राइस के बराबर है, मतलब हमने जो discount दिया वो सौ माइनस फोर्टी सिक्स परसेंट यानी फोर्टी सिक्स का आपका discount होगा। ठीक, चलिए अब हम यहां से समझेंगे what is the relation between mark price and cost price. अंकित मूल्य और क्रय मूल्य के बीच की क्या कंपैरिजन है, इसका जो कंपैरिजन होता है वो कैसे होता है, इसके बीच में क्या रिलेशन है, ये हमें समझना है। ठीक है, बहुत ही मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल के जरिए आपको समझाऊंगा सारी चीजें। ठीक है, अच्छे से समझिएगा क्योंकि यहां पर जो है कोई भी फॉर्मूला आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप केवल इस कहानी को याद रखेंगे तो आपको फॉर्मूला ऑटोमेटिकली सारी चीजें याद होने लग जाएंगी। ठीक है, तो चलिए समझते हैं। हेडिंग आप लोग डाल सकते हैं mark price और कॉस्ट प्राइस के बीच का रिलेशन, यानी relation between mark price and cost price. ठीक है, क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का कैसे हम इसको एक दूसरे से संबंध रखते हैं, ये लोग इसका हम देखेंगे। तो देखिए mark price and cost price, इन दोनों को हमें मिलाना। तो सबसे पहली बात मैंने इस वीडियो के शुरुआती दौर पे ही बताया कि अगर आप एक दुकानदार के नजरिए से इस चीज को देखेंगे, किसको, discount को, तो समझिए वो बेचारा वहां पे खड़ा है प्रॉफिट कमाने के लिए, क्योंकि वो एक बिजनेसमैन है, वो दुकानदार है, उसको प्रॉफिट कमाना है। फिर भी हम क्या करते हैं, उससे जाके discount मांगते हैं, और discount मांगने के बावजूद वो discount देता भी है। मतलब उसके नजरिए से आप सोचेंगे तो वो प्रॉफिट भी कमा रहा है और साथ में discount भी दे रहा है, तो ये हो कैसे रहा है? तो चलिए एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं सारी चीजों को। सपोज करिए कि एक दुकानदार है, उसके, उसने क्या किया, ये पेन सपोज उसने खरीदा, ये पेन एक दुकानदार ने खरीदा आठ रुपए पर। अगर आठ रुपए पर कोई दुकानदार किसी पेन को खरीद रहा है तो यही उसका क्या हो जाएगा, तो यही उसका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस हो गया। अब कॉस्ट प्राइस में उसने क्या किया, इसको दो रुपए से बढ़ाया, दो रुपए से इसने बढ़ाया, इसको दो रुपए से बढ़ाया और यहां पर लिख दिया कि ये mark price है। उस पेन पे एक स्टिकर चिपका दिया कि ये कितने का है, तो ये दस रुपए का पेन है। अब यहां पर एक नया टर्म आप सीखेंगे, ये जो दो रुपए से बढ़ा, बढ़ाने का वैल्यू होता है, इसी को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं mark up.
mark up. अब आप इंक्रीज के बारे में सोचिए कि यहाँ इंक्रीज हो रहा है तो final value minus initial value markup का वैल्यू देता है। तो साइड में मैं यहाँ पर सारी कहानी लिख बताऊंगा, साइड में सारे फॉर्मूलेज लिखना चालू करता हूं। तो mark up का फॉर्मूला, mark up का फॉर्मूला क्या है, तो mark price minus cost price. अब यदि मैं आपसे पूछूं कि mark up का परसेंटेज क्या है, mark up percentage क्या होगा, तो ये हो जाएगा mark up जितने का mark up हुआ बटे सीपी मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। क्योंकि यदि मुझे mark up का परसेंटेज चाहिए तो क्या करना होगा, mark up डिवाइडेड बाय जितने वैल्यू में बढ़ा, तो परसेंटेज इंक्रीज ऐसे ही तो निकलता है कि जितना वैल्यू बढ़ा बटे इनिशियल वैल्यू, तो यहाँ इनिशियल वैल्यू कॉस्ट प्राइस है तो कॉस्ट प्राइस के प्रतिशत पे निकलेगा। तो अब आप बताइए कि mark up का परसेंटेज कितना हुआ। परसेंटेज mark up की मैं बात करूं तो ये हो जाएगा दो डिवाइडेड बाय आठ मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, मतलब कहीं ना कहीं इसको कितने प्रतिशत से बढ़ाया गया, तो 25% परसेंटेज से इस चीज को बढ़ाया गया। तो mark up percentage यदि आपसे कोई पूछे तो हमने यहां पर कितने परसेंट से बढ़ाया, तो 25 परसेंटेज से इस मूल्य को हमने बढ़ाया। तो mark up वैल्यू जो है वो दो रुपया है, परसेंटेज कितना है तो यहाँ पे आपका पच्चीस रुपया। तो mark up और mark up percentage आपको समझ में आ गया। चलिए इसको आपने नोट डाउन कर लिया होगा। अब मैं आता हूं यहां से इसके बारे में बात करते हैं कि अगर आपको कॉस्ट प्राइस दिया है, mark up percentage दिया है, तो क्या आप mark price निकाल पाएंगे कि नहीं निकाल पाएंगे? क्योंकि अगर हम यहां पर किसी चीज को बढ़ा रहे हैं तो mark price, mark price का वैल्यू निकालना कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि mark price का वैल्यू जो होता है वो यही होगा, mark price बराबर हो जाएगा CP into hundred plus percentage markup divided by सौ। ऐसा लिख सकते कि नहीं लिख सकते? क्योंकि अगर मैंने किसी चीज को पच्चीस प्रतिशत से बढ़ाया है तो अब वो सौ प्लस परसेंटेज mark up यानी कि उतना परसेंट डिवाइडेड बाय सौ हो जाता है उसका मूल्य। तो सीपी में इतने प्रतिशत से बढ़ाओगे तो क्या मिलेगा, mark price मिलेगा। तो तीन फॉर्मूले हमने देख लिए mark up से रिलेटेड, ठीक है। चलिए अब वापस आते हैं इस कहानी पे। मैंने कहा कि यहां पर आठ रुपए का पेन था, उस व्यक्ति ने उसको दो रुपए से बढ़ाया और इस पर एक स्टिकर चिपका दिया कि भाई अब ये पेन जो है ये कितने का है, तो ये है दस रुपए का पेन। अब दस रुपए की पेन है, आप खरीदने गए पेन को, बोले कि दस रुपए की पेन खरीदना है, और जैसे ही आप वहां पे गए तो आपने बोला सर इसमें कुछ discount हमें दे दीजिए, discount चाहिए हमें। तो वो दुकानदार बड़े स्मार्टली बोलता है चलो ठीक है मैं एक रुपया कम कर देता हूं, एक रुपया कम कर देता हूं। तो अब एक रुपया जो कम हुआ इसी को तो हम क्या कहते हैं, तो इसी को हम कहते हैं भाई discount. इसी को क्या कहते हैं, discount. तो discount का वैल्यू एक परसेंट है, discount percentage का वैल्यू दस परसेंट है, क्योंकि अगर आपने एक रुपया का discount दिया दस रुपया पे तो दस प्रतिशत का कहीं ना कहीं discount हुआ। तो ये वाला पार्ट का अभी तक हम इस वीडियो में अभी तक हम यही पार्ट पढ़ रहे थे, केवल इतना पार्ट, अभी तक हम यही चीज पढ़ रहे थे कि इतना पार्ट इसके ऊपर सारे सवाल आधारित थे कि आपने एक रुपए का Discount दिया है दस रुपए पर, तो आपका सेलिंग प्राइस जो है वो कितना बन गया, तो नौ रुपए बन गया। यही हम पढ़ रहे थे। तो अब मैं सारी चीजों को कनेक्ट कर रहा हूं। अब पिछले के दो वीडियोस में हमने ये पार्ट कवर करके रखा हुआ है, किस पार्ट को, कि आठ रुपए में खरीदकर अगर नौ रुपए में बेचोगे, यानी कॉस्ट प्राइस आठ रुपए है, आप यहां पर सेलिंग प्राइस लगा रहे हो नौ रुपए का, तो कहीं ना कहीं क्या होगा इन दोनों केस में, इन दोनों केस में जो होगा वो है आपका एक रुपए का प्रॉफिट, एक रुपए का प्रॉफिट होगा। क्लियर? मतलब देखिए इस कहानी को समझिए कि उसने खरीदा आठ रुपए पर, उसको अंकित किया दस रुपए पर, सामने से कोई कस्टमर आया, उसने बोला कि भाई मुझे Discount चाहिए, तो उसने एक रुपए का Discount दिया भी, एक रुपए का प्रॉफिट कमाया भी। प्रतिशत प्रॉफिट की यदि मैं बात करूं तो परसेंटेज प्रॉफिट कितना हो जाएगा, आपका जवाब होगा यहां पे अगर परसेंटेज प्रॉफिट निकालना है तो प्रॉफिट कैसे निकलता है, एक, और ये हमेशा प्रारंभिक मूल्य पर निकलेगा, यहां पे प्रारंभिक मूल्य का काम आठ कर रहा है, मल्टीप्लाइड बाय सौ, यानी कि साढ़े बारह परसेंटेज का प्रॉफिट होगा, मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंटेज का प्रॉफिट। क्लियर? चलिए अब देखिए इस कहानी को आप याद रखिए, क्योंकि इसी कहानी को यदि आप याद रखेंगे तो सारे फॉर्मूलेज आपको इकट्ठा याद होने लग जाएंगे। तो कुछ फॉर्मूलेज मैंने बता दिया आपको वहां पे, अब कुछ फॉर्मूलेज और हमें याद रखने, वो मैं अभी आपको यहां पर स्क्रीन में एक एक करके बता दूंगा। ठीक है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, इसमें डायरेक्ट सवाल जो उससे सॉल्व हो जाते हैं, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो देखिए अब देखिए मैंने यहां पर आपको बताया कि सेलिंग प्राइस जो है वो mark price में discount परसेंट माइनस करना होता है, ये अभी तक हम देखे आ रहे हैं। मतलब सेलिंग प्राइस जो है ये क्या होता है, तो mark price में hundred minus of discount percentage minus करना बटे सौ, ऐसा होता है। और साथ में हम ये जानते हैं कि कॉस्ट प्राइस में सौ प्लस परसेंटेज प्रॉफिट करने पर भी आपका सेलिंग प्राइस आता है। मतलब ये जो सेलिंग प्राइस है इसको मैं दो तरीके से लिख सकता हूं। सेलिंग प्राइस को हम दो तरीके से लिख सकते हैं। पहला, mark price में discount परसेंट माइनस करके इस, इस डायरेक्शन से आप आ सकते हैं सेलिंग प्राइस में। दूसरा क्या है कि आप कॉस्ट प्राइस में आप प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ा के आप इस तरफ से भी आ सकते हैं। मतलब ये जो सेलिंग प्राइस है दो तरीके से लिखा जा सकता है, mark price में सौ माइनस discount परसेंट करना, कॉस्ट प्राइस में सौ प्लस प्रॉफिट परसेंट करना। तो कहीं ना कहीं ये दोनों इक्वल होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए। मतलब कि मैं ये लिख सकता हूं कि mark price into hundred minus discount percentage बटा सौ बराबर तो होता है, अ, cost price CP into hundred plus percentage profit बटा सौ। क्लियर? यहां तक बातें समझ में आ गई। अगर ये दोनों इक्वल है तो यहां से mark price और कॉस्ट प्राइस का रेशियो निकल के आता है। तो इस फॉर्मूले को आप बड़े-बड़े अक्षरों में अपने नोटबुक पर लिखेंगे कि mark price by cost price का फॉर्मूला, तो MP डिवाइडेड बाय सीपी, ठीक है, सौ से सौ कट गया, इस सीपी को उठा के मैं नीचे लेकर गया तो इसका फॉर्मूला बन गया भाई हंड्रेड प्लस, ये क्या है, परसेंटेज प्रॉफिट है, परसेंटेज प्रॉफिट, ठीक है, डिवाइडेड बाय परसेंटेज सौ माइनस का परसेंटेज Discount, ये डी क्या है तो Discount है, ठीक है, इसको आप बड़े-बड़े अक्षरों में अपने नोटबुक पर लिख कर रखेंगे क्योंकि इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। ठीक, चलिए अब मैं इस पार्ट को हटा देता हूं, ये डेरिवेशन वाला पार्ट, हालांकि ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट करके रखेंगे कि ये फॉर्मूला आया है इस तरीके से। क्यों? क्योंकि दोनों तरफ से सेलिंग प्राइस इक्वल होगा। ठीक, अब देखिए ये फॉर्मूला तो मैंने लिखवा दिया, इसको याद करने का तरीका भी समझिए। यहां पे क्या लिखा है हमने, mark price divided by cost price लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में, और यहां लिखा है 100 में प्लस प्रॉफिट परसेंट या जोड़ना, और नी-, नीचे लिखा है 100 में discount percentage घटाना। इसको याद कैसे रख सकते हैं, तो बहुत सिंपल तरीका मैं आपको बताऊंगा। आपको यह समझना है कॉस्ट प्राइस कुछ वैल्यू रहता है, इसमें वैल्यू को बढ़ाने के बाद mark price आता है, यानी कहीं ना कहीं mark price जो है वो कॉस्ट प्राइस से बड़ा होता है। क्या आप इस बात से सहमत हैं? mark price हमेशा कॉस्ट प्राइस से बड़ा होगा, लेकिन अगर यहां पर प्रॉफिट परसेंटेज को जोड़ने से सेलिंग प्राइस बना और यहां पर discount percentage को माइनस करने पर बना सेलिंग प्राइस, तो कहीं ना कहीं 100 में कुछ चीज को ऐड करना पड़ता है प्रॉफिट परसेंटेज वाले केस में, और discount वाले में 100 में माइनस discount परसेंट घटाना पड़ता है। तो आप खुद ही बताइए, 100 में परसेंट प्रॉफिट जोड़ने पर बड़ा वैल्यू आएगा ना, और 100 में discount परसेंट माइनस करने पर छोटा वैल्यू आएगा। तो mark price by cost price की वैल्यू यदि हम पूछें तो mark price बड़ा है तो इसलिए 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट ऊपर आएगा, 100 माइनस discount परसेंट नीचे आएगा। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं कि ये वैल्यू बड़ा है इसलिए ऊपर 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट, ये वैल्यू छोटा है तो ये नीचे 100 माइनस discount परसेंट। ठीक है, चलिए आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक का बटन दबाएं ताकि आपके लाइक से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है और हम और अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, चलिए यहां पर आपको ना सिर्फ मैं ये फॉर्मूला बता रहा हूं, याद करने का तरीका भी बता रहा हूं, बेस्ट क्वालिटी कंटेंट आपको दिया जा रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप जरूर इसको लाइक करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से समझिए, मैंने आपको सारे फॉर्मूलेस तो बता दिए, एक फॉर्मूला और आपको समझना है जो कि है सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का। देखिए मैंने यहां से क्या किया, पहले इसको mark up percentage, अब इस रेड कलर के पेन को जो जो मैं लिखूं उसको थोड़ा सा देखिएगा। यहां से हमने कॉस्ट प्राइस में क्या किया, mark up परसेंट से बढ़ाया, mark up परसेंट से बढ़ाया, और फिर हमने क्या किया तो discount percentage से इसको माइनस किया। मतलब पहली बार में हम सीपी से एमपी में जंप किए, फिर दूसरे बार में एमपी से एसपी में, मतलब दो ट्रांजैक्शन में हम सीपी से सेलिंग प्राइस में पहुंच रहे हैं। लेकिन इतनी मेहनत करने की आवश्यकता कि आप सेलिंग प्राइस में तो डायरेक्टली यहां से भी पहुंच सकते थे। तो मैं ये लिख सकता हूं कि सक्सेसिव परसेंट चेंज में हमने क्या देखा है कि परसेंटेज नेट चेंज जो होता है वो होता है x plus y plus X Y by hundred, ये हम जानते हैं। तो यहां पर सेलिंग प्राइस तक पहुंचने के दो तरीके हैं। एक है भाई ये तरीका कि सीपी में कॉस्ट प्राइस में हम 100 प्लस परसेंटेज mark up को जोड़ दिया जाए, डिवाइडेड बाय 100 करें, और ये जो वैल्यू है ये अभी mark price है, और इसमें discount percentage को माइनस करेंगे, 100 माइनस discount percentage, divided by hundred ऐसा लिख लेंगे। तो ये एक तरीका है सेलिंग प्राइस तक पहुँचने का। और दूसरा तरीका है भाई कि यहाँ पर डायरेक्टली हंड्रेड प्लस परसेंट प्रॉफिट पर ऐड कर लें सेलिंग प्राइस में तो डायरेक्टली आता है। मतलब ये दोनों परसेंटेज चेंज यानी mark up और discount percentage के दोनों नेट चेंज जो है वो कहीं ना कहीं एक परसेंटेज प्रॉफिट के बराबर है। तो अगर इस फॉर्मूले को देखा जाए तो परसेंटेज नेट का काम पी कर रहा है, mark up का काम एक्स कर रहा है, discount का काम वाई कर रहा है। तो कहीं ना कहीं इस फॉर्मूले को मैं यहाँ पर चेंज कर दूँगा इसके टर्म्स में जो वैल्यूज हमने देखा। तो यहाँ पर प्रॉफिट परसेंटेज जो है वो किसके बराबर होगा, तो वो हो जाएगा mark up परसेंटेज, ठीक, और माइनस में आएगा discount percentage. चलिए इसका परसेंटेज मैं हटा देता हूं, डायरेक्ट जो वैल्यू है वही आपको लिखना होगा, M minus D minus M into D divided by hundred. Clear है? तो हर जगह पे फॉर्मूला नहीं लगाना है, लेकिन जहाँ लग रहा है वहाँ पर तो इस चीज को याद रखिए कि कहाँ कहाँ पे फॉर्मूला लगता है। तो बहुत अच्छा फॉर्मूला है और ये कई जगह पे ये फॉर्मूला यूज होता है। Profit percent directly mark percent, markup percent minus discount percent minus mark, markup into discount divided by hundred, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। तो इस कहानी को यदि आप याद रखेंगे और परसेंटेज इंक्रीज डिक्रीज में जो चीजें मैंने आपको पढ़ा के रखी है, अगर इतना ही आप याद रखेंगे तो आपको ये सारी चीजें जो फॉर्मूलेज हैं वो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएँगे। तो कोई भी नया चीज नहीं है, direct percentage increase percentage decrease पे जो चीजें हमने सीख के रखी है उन्हीं ची-, चीजों के तहत ये सारी चीजें हो रही है। तो अब देखिए इसमें से आपको सीखना ये है, इस क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हमें या तो इसको रेशियो अप्रोच से बैलेंस करना होगा इस सारी चीजों को, या फिर आपको जो है यहाँ पर जो फॉर्मूला मैंने बताया ये पत-, ये यूज करना होगा। तो अगर इन तीनों चीजों में, इन चारों चीजों में, सॉरी, इन चार चीजों में कौन-कौन से चीज, एक कॉस्ट प्राइस, एक आपका प्रॉफिट परसेंटेज, एक आपका discount percentage और एक आपका mark price, इन चार चीजों में अगर कोई तीन वैल्यूज आपको दिया है तो चौथा चीज आप इस फॉर्मूले से बिल्कुल निकाल सकते हैं, ठीक। और साथ ही साथ अगर आपको यहाँ से कॉस्ट प्राइस, mark price और discount परसेंट दे दिया तो कॉस्ट प्राइस साथ में आपका markup percentage, sorry markup percentage discount दे दिया तो इस फॉर्मूले से सेलिंग प्राइस आ जाएगा। तो ये सारी चीजें एक दूसरे से कनेक्टेड है। इसको अच्छे से नोट्स में बना के रखिए कि सारी चीजें ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है इस कहानी के जरिए, और जो फॉर्मूलेज मैंने लिखा है इन सभी फॉर्मूलेज को आप नोट बना के रखिए। चलिए अब मैं वापस चलता हूँ और हम सवाल देखते हैं इसके ऊपर जो मैंने आपको बताया था कि रिलेशन बिटवीन अंकित मूल्य और क्रय मूल्य क्या होता है, ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा और मैं आशा करता हूँ आपने नोट्स भी अच्छे से इसका बनाया होगा। तो पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहाँ दिया हुआ है the mark price of an article is thirty percentage more than the cost price. If a businessman is if a businessman sells it after allowing ten percent discount then what is the profit percentage? किसी वस्तु के अंकित मूल्य जो है उसके क्रय मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक है। यदि कोई व्यापारी दस प्रतिशत की छूट देकर बेचता है तो उसका लाभ प्रतिशत क्या है बताइए। देखिए सिंपल चीज, आप डायग्राम को याद रखिए। कॉस्ट प्राइस में जब हम mark up बढ़ाते हैं, mark up परसेंट बढ़ाते हैं, तो यहां पर mark price आता है, इसमें माइनस discount परसेंट कम करते हैं तो कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस आता है, और यहां से जो वैल्यू आता है वो कहीं ना कहीं प्रॉफिट परसेंट है। आपको यहां पे क्या दिया है वो आइडेंटिफाई करिए। देखिए ये चीजें आपके मेंटली कैलकुलेट हो जानी चाहिए, लेकिन यहां पर पहला पहला सवाल है तो मैं सारी चीजें एक्सप्लेन कर रहा हूं डिटेल में, लेकिन ये जो डायग्राम है ये आपके माइंड में छपा हुआ रहना चाहिए। जैसे ही सवाल देखा तो समझ में आना चाहिए कि यहां पर mark up परसेंटेज दिया, इतने प्रतिशत अधिक पर अंकित किया, मतलब क्या, mark up परसेंटेज तीस परसेंट है और कहीं ना कहीं discount परसेंट जो दिया हुआ है ये दस परसेंट का है। आपको क्या निकालना है तो प्रॉफिट परसेंट निकालना है। तो प्रॉफिट परसेंट निकालना कौन सी बड़ी बात है, profit percent net percent change से डायरेक्टली हो जाएगा M minus D minus M into D बटा सौ, मतलब तीस परसेंट से हमने इसको बढ़ाया, माइनस का दस परसेंट किया, माइनस तीस इंटू दस किया तो तीन सौ डिवाइडेड बाय सौ, मतलब कहीं ना कहीं जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा तीस माइनस तेरह यानी कि सत्रह परसेंटेज का प्रॉफिट, सत्रह परसेंटेज का प्रॉफिट, जो कि ए इस सवाल का सही उत्तर, ए इस सवाल का सही उत्तर। आशा करता हूं समझ में आ गया होगा आपको। यदि आपको फॉर्मूला याद करना पसंद ही नहीं है, बिल्कुल पसंद नहीं है, तो कॉन्सेप्ट याद करके भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, वो भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली बात, आपको पहला इंफॉर्मेशन दिया कि सौ रुपए का आर्टिकल था, इसको आपने क्या किया तो सत्रह परसेंट, अ, तीस परसेंट से बढ़ाया, तो अब ये अंकित किया गया एक सौ तीस पर। इसमें यदि आपको दस प्रतिशत की छूट दी जा रही है, मतलब तेरह रुपया का छूट दिया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस तेरह माइनस करने पर जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा एक सौ सत्रह का। अब आप खुद ही बताइए कि अगर सौ पे खरीद कर एक सौ सत्रह पे बेचोगे, ये क्रय मूल्य है, तो क्या होगा, सत्रह का प्रॉफिट होगा और यही आपका प्रॉफिट परसेंटेज देगा, देगा क्योंकि सौ में जितने का वैल्यू होता है वही परसेंटेज होता है, सत्रह percent is the correct answer. Clear? अब देखिए कुछ लोगों के दिमाग में यह भी चल रहा होगा कि कहीं ना कहीं क्या ये वैल्यू लॉस भी हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है, मैं आपको बताऊंगा कैसे। देखिए ये जो फॉर्मूला हमने यहां पर देखा, सारी चीजें देखी हमने, ठीक, इस चीज में आपको यह समझना होगा कि वैल्यूज जो है यहां पर, ये वैल्यूज में यदि discount हमने इतना ज्यादा discount दे दिया, इतना ज्यादा discount दे दिया कि वैल्यू जो है ये आपके कॉस्ट प्राइस से भी छोटा हो गया। मतलब समझिए कि यहां जो वैल्यू चल रही है, अगर मैंने ये दस परसेंट एक रुपया का discount दिया था, अगर कोई व्यक्ति है जो कि दो रुपए का discount दे देगा तो क्या उसको लाभ या हानि होगी? नहीं होगी ना, क्योंकि दो रुपए का discount देने के बाद ये जो दस रुपए का सामान है वो तो आठ रुपए का हो गया, मतलब इस केस में उसको ना तो लाभ हो रहा है ना तो हानि हो रही है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जो जिसने उसको इतना discount दे दिया कि तीन रुपए का discount दे दिया, तो सात रुपए में आप बेचोगे, तो आठ में खरीद कर सात रुपए पर बेचने पर वहां पे आपको लॉस होने लगेगा। उस केस में फॉर्मूला क्या बनता है ये समझ लेंगे आप। यहां पर जो आपका लॉस प्रॉफिट परसेंटेज है, ये जो प्रॉफिट परसेंटेज है, इसके जगह पे क्या आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा माइनस ऑफ परसेंटेज लॉस। इस केस में आपका माइनस ऑफ परसेंटेज लॉस आ जाएगा, प्लस प्रॉफिट परसेंट की जगह माइनस परसेंटेज लॉस आ जाएगा उस केस में। क्लियर है? चलिए, और यहां पर जब आप सॉल्व करोगे तो कहीं ये जो वैल्यू आएगा ये ओवरऑल जो है नेगेटिव आएगा, और सक्सेसिव परसेंटेज में जब नेगेटिव वैल्यू आता है इसका मतलब ये होता है कि दो बार सक्सेसिवली चेंज करने के बाद नेट वैल्यू डिक्रीज हो रहा है, और डिक्रीज होने का मतलब अब यहां पर लॉस होगा। तो यहां पर प्रॉफिट की जगह पे एल आ जाएगा, लेकिन यहां पे नेगेटिव वैल्यू आ रहा होगा, तो घबराना नहीं है, नेगेटिव का मतलब लॉस हो रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। Sujata marks an article 36% above the cost price and allows 20% discount, then what is the loss percentage? Sujata ने लागत मूल्य पर 30% के ऊपर अंकित किया, साथ में अंकित मूल्य पर 40% की छूट दी, तो क्या नुकसान का प्रतिशत है? तो आपको समझना है कि जो प्रॉफिट या लॉस होता है, लॉस जो है इस केस में हो रहा है वो होगा mark price minus discount plus mark price into discount divided by 100। Plus नहीं होगा, यहां माइनस होगा, ठीक, माइनस। तो इस केस में mark price कितना था, तो तीस पर, छत्तीस प्रतिशत ऊपर हुआ था, माइनस का 40 हुआ, माइनस छत्तीस इंटू चालीस डिवाइडेड बाय सौ, हंड्रेड, ठीक। तो यहां पर ओवरऑल वैल्यू आ रहा है माइनस चार का, एक शून्य इस शून्य को काट देगा, चार मल्टीप्लाइड बाय छत्तीस करने पर एक सौ चवालीस आता है, वन फोर्टी फोर, और क्योंकि दशमलव है तो यहां कहीं ना कहीं दशमलव इधर लगेगा, यानी माइनस चौदह दशमलव चार। तो ओवरऑल वैल्यू माइनस ऑफ अट्ठारह दशमलव चार आ रहा है, तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। माइनस यही बताता है कि यहाँ पे लॉस हो रहा है, क्योंकि दो बार परसेंटेज चेंज करने पर वैल्यू डिक्रीज हो रही है, तो ओवरऑल यहाँ पर लॉस ही तो होगा, और कितने का हो रहा है, तो अट्ठारह दशमलव चार प्रतिशत का यहाँ पे नुकसान हो रहा है। क्लियर बात समझ में आ गई कि इस तरीके के सवाल को हमें कैसे हैंडल करना है। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं। If the selling price of an article is 32% more than the cost price and discount offered on its mark price is 12%, then what is the ratio of its cost price and the mark price? यदि किसी वस्तु पर विक्रय मूल्य पर उसकी लागत मूल्य क-, में अगर ती-, 32% का अधिक पर अंकित किया जाता है और उसके अंकित मूल्य पर 12% की छूट दी जाती है, तो क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का अनुपात ज्ञात करना है। तो इसके लिए आप इस फॉर्मूले को याद करिए, मैं दोनों तरीका बताऊंगा, फॉर्मूला विदाउट फॉर्मूला। सबसे पहली बात आपको बताना क्या है, mark price बटे कॉस्ट प्राइस, जिसका फॉर्मूला हम जानते हैं 100 plus percentage profit divided by 100 minus percentage discount, ठीक है। तो ये फॉर्मूले आपको पता है, माइनस परसेंटेज Discount. तो mark price और सेलिंग कॉस्ट प्राइस का यदि रेशियो निकालना है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। जब भी इन तीन वैल्यूज में दो वैल्यूज दिया तो बाकी दो वैल्यूज का रेशियो निकालने को ही तो कह रहा है, ये तो आसानी से निकल जाएगा। आपने जो प्रॉफिट दिया, आपके दिमाग में बस यही वैल्यूज चलना चाहिए कि सीपी है, इसमें परसेंटेज mark up करने पर आता है एमपी, यहां से माइनस Discount परसेंट करने पर कहीं ना कहीं क्या आता है तो सेलिंग प्राइस, और यहां से जो वैल्यू बढ़ती है उसी को हम क्या कहते हैं तो प्लस प्रॉफिट परसेंटेज कहते हैं। अब यहां पे देखिए, यदि इस सवाल में 32% अधिक इसको विक्रय मूल्य इसके 32% ऊपर है, मतलब ये तो क्या है प्रॉफिट परसेंटेज ही तो है, और Discount परसेंट 12% का मतलब यहां से 12% कम करोगे तो ये Discount की बात कर रहा है, मतलब 100 में मुझे 32% जोड़ना होगा तो 132 आएगा।
और 12% माइनस करूंगा तो कहीं ना कहीं 88 आए। अब आप खुद ही बताइए, 44 से काटने, 44 से काटने पर 44 को ये दो बार काटेगा और 44 से ये इसको तीन बार काटेगा। मतलब सीपी और एमपी का रेशियो कितना है, सीपी का वैल्यू 2 है, एमपी का वैल्यू 3 है। तो कॉस्ट प्राइस यानी कि, आ, क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का जो अनुपात आ रहा है वो आ रहा है दो अनुपात तीन। तो इस सवाल का उत्तर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे विदाउट फॉर्मूला बताना है तो कैसे होगा। विदाउट फॉर्मूला भी मैं आपको बता देता हूं, इसको आप समझेंगे कि यहां से हमारा जो अनुपात बनता है सीपीएसपी का वो बनता है 100 अनुपात 132, और यहां से जो अनुपात बनता है वो बनता है 100 अनुपात 88। मतलब एक ही वैल्यू को एक बार मैं कह रहा हूं कि ये कहीं ना कहीं 88 है और एक बार मैं कह रहा हूं ये क्या है, तो ये है आपका 132। तो दोनों बातें एक ही होनी चाहिए, दोनों अलग-अलग बात नहीं होनी चाहिए। तो एक ही बनाने के लिए आपको समझना होगा यहाँ 44 इंटू टू हो रहा है, यहाँ पे 44 इंटू थ्री हो रहा है। तो इसमें हम कैसे इसको इक्वल कर सकते हैं, इसके लिए आपको इसका एलसीएम लेना पड़ेगा, यानी कि 44 मल्टीप्लाइड बाय 6 इसको बनाना होगा। तो 44 मल्टीप्लाइड बाय 6 बनाने का मतलब यह है कि पहले वाले में मैं इसमें सपोज करिए कि 3 मल्टीप्लाई कर लूं, इसमें क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसमें 2 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ये भी 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसमें 3 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ये भी 3 से मल्टीप्लाई होगा। मतलब ओवरऑल हमारा जो रेशियो बन जाएगा वो बन जाएगा ये 200, यानी कि कॉस्ट प्राइस जो है सीपी अनुपात एसपी अनुपात एमपी, इसका रेशियो बनेगा। और ओवरऑल देखेंगे तो ये 200 बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा 132 मल्टीप्लाइड बाय 2 और ये आपका बन जाएगा 200 मल्टीप्लाइड बाय 3। तो अब आपसे तो सीपी और एमपी का रेशियो पूछ रहा था ना, तो सीपी 200 है, एमपी 300 है, तो अनुपात दो अनुपात तीन ही तो होगा। ये भी एक तरीका है जिसमें हम रेशियोज को बैलेंस करके विदाउट कोई फॉर्मूला रेशियो बैलेंसिंग से आप कर सकते हैं, बस परसेंटेज और ये कहानी आपको पता होनी चाहिए कि वैल्यूज क्या-क्या दिए हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। If the cost price of an article is rupees X, it is marked up by hundred percentage, it is sold at 1200 after giving twelve, 20% discount, then what is the value of X? किसी वस्तु के क्रय मूल्य जो एक्स रुपया का है, इसमें 100% जब बढ़ाकर अंकित किया जाता है और ती-, 20% की छूट दी जाती है, तो इसके बाद आपको 1200 रुपए में बेचा जा रहा है इसे। एक्स का मान क्या आपको बताना है। तो कहानी आप याद रखेंगे, मैं यहाँ फिर से बना रहा हूं ताकि बार-बार आपको ये चीज आपके दिमाग में बैठ जाए कि कॉस्ट प्राइस में जब हम बढ़ाते हैं वैल्यू को mark price से, मार्कअप परसेंटेज से, तो क्या आता है, mark price आता है। इसमें माइनस discount परसेंट करने पर सेलिंग प्राइस आता है और यहां से जो वैल्यू है उसी को हम प्रॉफिट परसेंटेज कहते हैं। अब जो सवाल बनाया गया है ये सवाल इस रीजन से बनाया गया कि आपको यहां से यहां जाना है और यहां से यहां आना है। आपको इस सेलिंग प्राइस का वैल्यू दिया है कि आप इसको 1200 रुपए पर बेच रहे हैं, आपको खरीदने का दाम दिया है कि आप इसको एक्स रुपया पे खरीद रहे हैं। मार्कअप परसेंटेज आपको दिया हुआ है कि 100 परसेंटेज से मार्कअप किया गया और साथ ही साथ आपको discount percentage दिया जा रहा है कि आपने इसको 20% के discount में बेचा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स को पहले हम क्या करेंगे, 100% से बढ़ाएंगे तो mark price आएगा, मतलब कितना, 200% कर देना।
और यहां से इसको बीस परसेंटेज के नुकसान पर मतलब कि कम करना है तो बीस परसेंट का नुकसान करने का मतलब अब यहां से अस्सी परसेंटेज कर देना। और ओवरऑल जो वैल्यू बना इसके दो ट्रांजैक्शन के बाद इसका जो सेलिंग प्राइस आ जाता है और वो सेलिंग प्राइस का वैल्यू जो है वो कितना है, तो वो है भाई बारह सौ रुपया। ठीक, तो आइए इस प्रतिशत के जगह पे क्या डालना है आप सब जानते हैं, इसकी जगह पे सौ आ जाएगा बट्टा में। ठीक, तो डिवाइड कर दिया हमने, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, दो जीरोस दो जीरोस कट जाएंगे, दो से इसको काटोगे तो छह सौ बार कटेगा, एक जीरो इसको काट देगा, इसको चार और इसको पांच लिख सकते हैं, चार से काटने पर ये पंद्रह बार जाएगा, एक सौ पचास, तो एक्स जो है कहीं ना कहीं सात सौ पचास रुपया बन जाएगा। क्लियर, बस इस कहानी को याद करिए, इंक्रीज डिक्रीज का फॉर्मूला याद करिए, सिंपल है, बहुत आसानी से आप इसका वैल्यू निकाल सकते हैं कि क्रय मूल्य जो है वो सात सौ पचास रुपया होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A dealer is selling an article at discount of five percent on the mark price. If the mark price is twelve percent above the cost price and the article is sold for five thirty two rupees, then what is the cost price? कोई विक्रेता जो है किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर पांच प्रतिशत की कटौती पर बेचता है, यानी कि Discount देने के बाद, यदि अंकित कीमत जो है वो क्रय मूल्य से बारह प्रतिशत अधिक है और वस्तु को पांच सौ बावन रुपया में बेचा गया तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है। अब देखिए डायरेक्टली मैं यहां पर लिखूंगा क्योंकि सेम पिछले सवाल जैसा ही है जिसमें आपको कॉस्ट प्राइस निकालना था, तो इसका कॉस्ट प्राइस बताइए कैसे निकलेगा। एक्स रुपया यदि कॉस्ट प्राइस है, इसको अंकित किया गया बारह प्रतिशत ऊपर, यानी एक सौ बारह परसेंट हो जाएगा, एक सौ बारह बटा सौ। ये क्या है भाई, ये mark price है। इस अंकित मूल्य पर आपको पांच परसेंट का Discount देना है तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी फाइव बटा सौ हो जाएगा। और ओवरऑल इतना करने के बाद बेचा गया फाइव थर्टी टू रुपया पर। क्लियर है ये स्टेटमेंट मैंने जो लिखा है यहां पर, एक बार फिर से समझिए। यहां पर सीपी है, बढ़ाओगे mark up परसेंट से यानी बारह परसेंट से तो mark price आएगा, यहां से घटाओगे इसको Discount परसेंट से यानी पांच परसेंट से तो सेलिंग प्राइस आएगा, और इस सेलिंग प्राइस का वैल्यू कहीं ना कहीं दिया हुआ फाइव थर्टी टू। आपको क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस निकालना है, तो कॉस्ट प्राइस को अगर एक्स ले लेंगे तो कहीं ना कहीं कॉस्ट प्राइस निकलना ही है। चलिए सॉल्व करते हैं। यदि मैं इसे, अ, पांच से काटूं तो ये बीस बनेगा कि नहीं, ये बन जाएगा उन्नीस। उन्नीस से इसको यदि काटने जाएंगे तो दो बार कटेगा, किससे, दो बार कट जाएगा आपका अड़तीस। अड़तीस से कटने के बाद यहां पर जो वैल्यू बचेगा वो कहीं ना कहीं एक सौ बावन बचेगा, वन फिफ्टी टू। वन फिफ्टी टू जो है कहीं ना कहीं उन्नीस का आठ गुने होता है, तो अट्ठाईस आ रहा है। ठीक, अट्ठाईस का चार गुने होता है, ये अट्ठाईस मल्टीप्लाइड बाय चार करने पर ये वैल्यू आता है। चार जो है इसको पांच बार कटेगा, मतलब x का वैल्यू क्या हुआ, पांच इंटू सौ करने पर पांच सौ आएगा, तो फाइव हंड्रेड रुपया जो है इतने पर आपने इसको खरीदा होगा। क्लियर, तो ए जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है, यहां पे समझ में आ गई बातें कैसे इसको सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A shopkeeper increases the price of an object by 40% and sells it at 25% discount on the mark price. If selling such price, if the selling price of such article is 2100, then what is the cost price? अब आप इसका कमेंट करेंगे कमेंट सेक्शन में। कोई दुकानदार किसी वस्तु को 40% बढ़ा देता है और फिर अंकित कीमत पर 20-25% की छूट देता है, या वस्तु की विक्रय मूल्य जो है 2100 रुपए है, तो बताइए क्रय मूल्य क्या। कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा इसका उत्तर क्या है। मैंने एक्स्ट्रा सवाल लिया हुआ है यहाँ पर, तो इससे आप ये भी समझ में आएगा कि आपका अंडरस्टैंडिंग क्या हुआ, क्या आप इस सवाल को, इस तरीके के सवाल को सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। ज्यादा से ज्यादा सवाल मैं इसलिए करा रहा हूं क्योंकि आपका प्रैक्टिस भी होना चाहिए कॉन्सेप्ट क्लियर होने के साथ साथ। चलिए अगला सवाल देखते हैं। Mark price of an article is 5000 due to a special festive discount offer a certain percentage discount is declared by Mr. X and availed this opportunity and bought this at the reduced price. He sold it again for 5000 rupees and thereby made a profit of eleven one by nine percent. What is the percentage discount allowed? यदि किसी अंकित मूल्य जो है किसी वस्तु का वो 5000 रुपए है, त्योहार के किसी कारण से कुछ प्रतिशत छूट घोषित किया जाता है और श्री एक्स क्या करते हैं, वो इस अवसर का लाभ उठाते हैं, उस वस्तु को कम कीमत पर बेचते हैं, तत्पश्चात उसे फिर से 5000 रुपए पर बेचते हैं और उन्हें जो लाभ प्राप्त हो रही है वो हो रही है ग्यारह एक बटा नौ प्रतिशत। तो बताइए वस्तु कितने प्रतिशत छूट दी गई थी। देखिए मैंने आपको एक बात शुरुआती तौर पे बताया था कि mark price में जब माइनस का Discount करते हैं तो यहां से सेलिंग प्राइस आता है, लेकिन ये सेलिंग प्राइस बेचने वाले के लिए होता है और क्योंकि मिस्टर एक्स यहां पर जो भी व्यक्ति है वो इसको खरीदने जा रहे हैं तो उनके लिए ये कॉस्ट प्राइस का काम करेगा, ना कि सेलिंग प्राइस का। और मिस्टर एक्स क्या कर रहे हैं, वापस इसको उतने ही दाम पर बेच रहे हैं 5000 रुपया पर जितने पर mark price था। तो आपसे क्या पूछना जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि यहां पर आपको बताना है कि यहां से आपने जो कितने का Discount दिया था परसेंटेज में, ये आपको बताना है। तो देखिए अगर यहां पर ग्यारह एक बटे नौ परसेंटेज का इसको प्रॉफिट देना है, अगर इतने का प्रॉफिट देना है तो इसका मतलब क्या होता है, वन बाय नाइन होता है। अगर ये वन बाय नाइन है यानी कि 9 रुपए का आपका क्रय होगा तो 10 रुपए का आपका विक्रय मूल्य हो जाएगा। और कहीं ना कहीं ये 10 यूनिट का मतलब ही mark price है। मतलब यहां से जब मैं इस वाले ट्रांजैक्शन की बात करूं, Discount वाले ट्रांजैक्शन की, तो 5000 रुपए में आपका वैल्यू जो है वो 10 यूनिट के बराबर रहा होगा, आपने जो खरीदा होगा वो 9 यूनिट के बराबर होगा। तो यहां से discount percentage निकालने की बारी होगी तो उसका रेशियो दस अनुपात नौ से निकलेगा, यानी एक का Discount मिल रहा है 10 में, तो परसेंटेज Discount जो होगा वो कहीं ना कहीं एक बटा दस मल्टीप्लाइड बाय सौ हो जाएगा, यानी कहीं ना कहीं टेन परसेंटेज इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। तो A is the correct answer. Clear, बात समझ में आ गई यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, a photographer allows a discount of ten percentage on the advertise price of a camera. The price that must be marked on the camera which cost him rupees six hundred to make a profit of twenty percent. एक फोटोग्राफर है, उसने कैमरा के विज्ञापित मूल्य पर, तो विज्ञापित मूल्य या एडवर्टाइज प्राइस है, यानी जो प्राइस लिखा हुआ है ये mark price होता है, इस पे दस प्रतिशत की छूट दी, तो किस कीमत पर इस कैमरा को अंकित करना चाहिए ताकि बीस प्रतिशत का लाभ हो यदि उसको छह सौ रुपया में खरीदा था। तो यहां से समझने की कोशिश करिए, तो यहां से सीपी है, इस सीपी में क्या करते हैं हम, मार्क कम परसेंट से बढ़ाते हैं इसको, तो क्या आता है, mark price आता है। इस mark price में discount परसेंट माइनस करते हैं तो क्या आता है, सेलिंग प्राइस आता है, और साथ में यहां से प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ाने पर भी सेलिंग प्राइस आता है। तो ये कहानी आपको छपी रहनी चाहिए दिमाग में, मैंने कई बार बता दिया ताकि ये चीज आपको याद रहे। और अब समझिए यहां पर क्या चीजें दी हुई है। इसको खरीदने का दाम दिया है जो कि क्या है, छह सौ रुपया। मैं आपको दोनों चीज बताऊंगा, with formula without formula, concept के साथ भी बताऊंगा, दोनों चीजें बताऊंगा। पहले बोल रहा है यहां पर दस परसेंट की छूट है और साथ में प्रॉफिट जो कमा रहा है वो बीस परसेंटेज का प्रॉफिट भी कमा रहा है। मतलब बताना क्या है तो mark price बताना है। तो आपको ये बात पता है कि अगर आपको cost price, profit percent, discount percent और mark price, इन चार वेरिएबल्स में से तीन वेरिएबल्स दे दिया, यहां पर ये तीन वेरिएबल दे दिया, तो चौथा वेरिएबल निकालने की कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि हम ये जानते हैं mark price divided by cost price का फॉर्मूला होता है hundred plus percent profit divided by hundred minus percentage discount. ये फॉर्मूला हम जानते हैं, कई बार हमने ये चीज देख लिया और ये फॉर्मूला आपको याद रहना चाहिए। जैसे ये फॉर्मूला हमने देखा तो बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट करिए, mark price निकल जाएगा। कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है कितना, छह सौ रुपया, आपको mark price निकालना है, ठीक है। तो प्रॉफिट परसेंट ऊपर यहां जुड़ता है तो एक सौ बीस हो जाएगा, साथ में discount परसेंट नीचे माइनस होता है तो यहाँ पे नब्बे बन जाएगा। तीन से काटोगे तो ऊपर चार बटा तीन होगा, तीन से काटोगे तो कहीं ना कहीं दो सौ बन जाएगा। तो mark price कितना आ गया, mark price बन जाएगा आठ सौ रुपया। आठ सौ रुपया जो है इसका अंकित मूल्य होगा, बी जो है सवाल का सही उत्तर। क्लियर, बात समझ में आ गई कैसे हम इसको फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे। अब without formula using the ratio approach जो मैंने आपको बताया वो भी मैं आपको यहां बता के रखता हूं। देखिए रेशियो अप्रोच से इसको कैसे सॉल्व करना है ये हम समझ लेते हैं। ठीक, तो देखिए बीस परसेंटेज, आपको बस परसेंटेज देखना है यहां पर, या वैल्यूज से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। ये आपका छह सौ रुपया दिया हुआ है, ठीक है। बीस परसेंटेज का प्रॉफिट का मतलब होता है एक बटा पांच, वन बाय फाइव होता है इसका बट्टा फ्रैक्शन वैल्यू, मतलब पांच अनुपात छह होगा, कहीं ना कहीं पांच अनुपात छह होगा। और इस discount का मतलब क्या है कि यहां से अगर ये दस है तो ये नौ होगा।
ये अगर अनुपात mark price का 10 है तो ये किसका अनुपात मैंने लिखा, सीपी का, एसपी का और एमपी का अनुपात मैंने लिखा हुआ है। अब तीनों के तीनों अनुपात बराबर होने चाहिए, मतलब अगर यहां पर 6 है तो यहां 9 कैसे हो सकता है, या यहां 9 है तो यहां 6 कैसे हो सकता है, दोनों के दोनों इसके एलसीएम के बराबर यानी 18 होने चाहिए। मतलब मुझे यहां पर 3 गुने करना पड़ेगा, क्योंकि 3 गुने करने पर ये वाला वैल्यू बन जाएगा 15 और बीच का वैल्यू बन जाएगा 18, ये 18 बन जाएगा ना। और क्योंकि मैंने 18 इसलिए किया, इसको 2 गुने करने पर यह भी 18 होता है तो ये भी 2 गुने होगा, मतलब कहीं ना कहीं ये जो वैल्यू है ये 20 बन जाएगा। ठीक, तो एमपी, सीपी और एसपी के रेशियो को भी आप बैलेंस करना सीखिए, इससे भी आपका सारा सवाल सॉल्व हो जाता है। अब आपको निकालना क्या है और जो वैल्यू दिया हुआ है उसको इक्वेट कर देंगे। 15 का मल्टीप्लाइड बाय 40 करने पर आपका कॉस्ट प्राइस आ रहा है, तो mark price में भी क्या होगा, इस mark price में भी 40 से मल्टीप्लाई कर लोगे तो कहीं ना कहीं 80 रुपया इसका mark price हो जाएगा। क्लियर, इतनी सिंपल सी बात है। तो without formula using ratio approach आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। यदि फॉर्मूला याद रख सकते हैं तो बहुत फास्ट होता है इसका कैलकुलेशन, ये फॉर्मूला बहुत तेज है, फॉर्मूला याद रखेंगे तो और ज्यादा अच्छी बात है। लेकिन विदाउट फॉर्मूला अगर आप फॉर्मूला याद करना पसंद नहीं करते हैं, रेशियो अप्रोच आपका तगड़ा है, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो डायरेक्टली आप सीपी, एसपी, एमपी का रेशियो बनाकर भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। A merchant marked the price of an article by increasing the production cost by 40 percentage. Now he allows 20% discount and gets a profit of 48 rupees after selling it. What is the production cost? एक व्यापारी ने किसी वस्तु के मूल्य के आत-, अ, उत्पादन पर उसने 40% वृद्धि करके करने का तय किया, मतलब 40% इसका अंकित मूल्य है। फिर कह रहा है कि उसने 20% का छूट दिया और बेचने पर इतने रुपए का मुनाफा कमाया। मुनाफा का मतलब अब आपको ये जो वैल्यू दिया है इसको आइडेंटिफाई करिए, ये क्या है, ये लाभ है कहीं ना कहीं, ये आपका प्रॉफिट है, यानी कि ये वैल्यू जो दिया हुआ है ये क्या है, तो ये आपका प्रॉफिट दिया हुआ है। ठीक, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। उत्पादन का लागत क्या है ये हमें ज्ञात करना है। अब यदि ये लागत है मतलब कि प्रॉफिट है, तो क्या आपको इसकी कोई आवश्यकता है? क्योंकि हम ये जानते हैं सीपी और एसपी जो होता है इसमें यदि मैं प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ाऊं, प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ाने पर सेलिंग प्राइस आ जाता है। और प्रॉफिट परसेंटेज कितना है इस चीज को बस हमें कैलकुलेट करना होगा। तो प्रॉफिट परसेंटेज यदि निकालना है तो बस ये, ये जानना होगा कि प्रॉफिट जो होता है ये mark price minus discount minus M into D divided by सौ। तो कहीं ना कहीं वो यूज करना पड़ेगा। प्रॉफिट परसेंट डायरेक्टली नहीं दिया आपको, mark price का परसेंट दिया हुआ है, mark up का परसेंटेज और discount का परसेंटेज दिया हुआ है। तो इन दोनों का यूज करते हुए हम लिख सकते हैं 40 माइनस 20 माइनस 40 इंटू बीस डिवाइडेड बाय सौ। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, दोनों जीरोस कट जाएंगे यहाँ पे। 40 माइनस 20 करोगे तो 20 आएगा, माइनस का 8 करोगे तो कहीं ना कहीं 12% का प्रॉफिट हो रहा है।
बारह परसेंटेज का प्रॉफिट यदि हो रहा है, कहने का मतलब यह है कि सौ रुपया में आपने खरीदा, एक सौ बारह पे आपने बेचा, तो बारह का प्रॉफिट हो रहा होगा। और बारह का मूल्य आपको दिया हुआ है कितना, तो फोर्टी एट दिया हुआ है, अड़तालीस, मतलब चार गुने हो रहा है। तो कॉस्ट प्राइस भी यहाँ पे चार गुने हो जाएगा, मतलब कितना, तो चार सौ रुपया। क्लियर, फोर हंड्रेड रुपीज। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है सारी बातें। अब देखिए, अगर आपको ये फॉर्मूला यूज नहीं करना है, आप पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट से करना चाहते हैं तो यू आर मोस्ट वेलकम. देखिए इससे भी कर सकते हैं आप, बस आपको याद रखना है कि सीपी में हम जब मार्कअप परसेंटेज बढ़ाते हैं तो क्या आता है, mark price आता है। तो मैं मान लूं कि अगर ये सौ रुपया है, हमने चालीस परसेंट से इसको बढ़ाया तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ चालीस रुपया। और इसमें मुझे बीस परसेंटेज कम करना है, बीस परसेंटेज का मतलब क्या हुआ, दस परसेंटेज का मतलब चौदह हो गया, और बीस परसेंट मतलब चौदह प्लस चौदह यानी अट्ठाईस रुपया कम। तो अट्ठाईस कम करने पर कहीं ना कहीं जो वैल्यू आ रहा है वो एक सौ बारह आएगा। ये क्या है, तो सेलिंग प्राइस। तो यहां से जो प्रॉफिट मिला, ये प्रॉफिट कितना मिला हमें, प्रॉफिट मिला बारह रुपया का, और बारह का वैल्यू जो है वो कितना दिया हुआ है, इस बारह का वैल्यू दिया हुआ है अड़तालीस रुपया। अब अगर यहां पर मल्टीप्लाइड बाय चार है, यानी मल्टीप्लीकेशन फैक्टर चार है, तो जो वैल्यू आपको पूछा निकाल सकते हैं। उत्पादन लागत पूछ रहा है मतलब कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है, तो इसमें चार मल्टीप्लाई करेंगे तो कहीं ना कहीं कितना आ जाएगा, चार सौ रुपया ही तो आएगा। तो सी जो है सवाल का सही। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, a shopkeeper allows twenty percent discount on the advised price and a profit of twenty five percent on the outlay. What is the advised price of the on which the gain is six thousand rupees? किसी के विज्ञापित मूल्य पर दिया हुआ है बीस प्रतिशत की छूट देने पर उसका जो उसे जो है ओवरऑल यहां पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है। तो विज्ञापित कीमत बताना है जिसकी अगर छह हजार रुपए की लाभ हुई, यानी फिर से प्रॉफिट दिया हुआ है। तो देखिए इस सवाल में भी अगर सीपी हमें पता है, नहीं पता है, घबराने की कोई बात नहीं, आपको पता है mark price कैसे आता है, यहां मार्कअप परसेंट बढ़ाने पर। दूसरी बात यहां दिया हुआ है कि Discount हमने जो दिया यहां से बीस परसेंटेज का था और यहां से जो हमने प्रॉफिट दिया वो पच्चीस परसेंटेज का था, और ये आपका सीपी आ गया बीच में, सॉरी प्रॉफिट नहीं सेलिंग प्राइस आ गया बीच में। आपको इसका वैल्यू दिया हुआ है कितना, तो छह हजार रुपया। अब आप बताइए कि पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट का मतलब क्या होता है। पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट का बट्टा जो होता है, पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू जो होता है ये वन बाय फोर होता है, मतलब ये चार होगा तो ये पांच हो जाएगा, फोर रेशियो फाइव। और जैसे आपने देखा कि फोर रेशियो फाइव है, मतलब यहां पर एक यूनिट का प्रॉफिट होगा, एक यूनिट बराबर इतना, तो चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब आपके पास कॉस्ट प्राइस है, आपके पास Discount percentage है और आपके पास प्रॉफिट परसेंटेज है, तो mark price निकाल सकते हैं। कैसे, इस फॉर्मूले से MP by CP बराबर होता है hundred plus percent profit divided by hundred minus percentage discount से। इससे फॉर्मूला से आपका वैल्यू आ जाएगा, क्योंकि mark price का वैल्यू हमें निकालना था, सीपी का वैल्यू कितना चौबीस हजार और mark price यानी कि प्रॉफिट परसेंट कितना है तो पच्चीस परसेंट है, तो यहीं कहीं ना कहीं एक सौ पच्चीस आ जाएगा और डिवाइडेड बाय नीचे क्या आएगा तो अस्सी आएगा। ठीक, इसको सॉल्व करिए, यदि मैं इसे 5 से काटूं तो ऊपर 25 नीचे 16 आएगा। 16 से इसको काटूंगा तो एक पंद्रह और दो जीरोस आ जाएंगे, तो mark price कितना हो गया, दो जीरोस आगे लगेंगे और 25 इंटू पंद्रह बताइए कितना होता है, 20 का स्क्वायर होता है फोर, फोर हंड्रेड माइनस का 25 होगा थ्री सेवेंटी फाइव, ठीक, थ्री सेवन फाइव डबल जीरो, ये आपका mark price बन जाएगा। ये वाला अप्रोच समझ में आ गया जिसमें इस फॉर्मूले की आवश्यकता पड़ रही है। इस फॉर्मूले के बिना सॉल्व करना है तो उसके बिना भी सॉल्व हो जाएगा, आपके पास तो ये परसेंट ये परसेंटेज है तो रेशियो बैलेंस कर लेते हैं तो सॉल्व हो जाएगा। चलिए रेशियो बैलेंस से देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। डायरेक्टली आपको क्या देखना है, ये 25 परसेंटेज का मतलब चार अनुपात पांच, सीपी और एमपी का यानी कि सीपीएसपी का रेशियो। 20 परसेंटेज का मतलब अगर यहां पर मैं 10 मानूं तो ये 8 होगा, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि अगर ये 4 है तो ये 5 होगा, 4 है तो 5 होगा। मतलब इसका जो रेशियो होता है वो क्या होता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आखिरी वैल्यू आएगा। या आपको ये समझना है कि इन दोनों को 20 बनाना है, 20 बनाने का मतलब यहाँ पे 4 मल्टीप्लाई, यहाँ पे 4 मल्टीप्लाई, तो इससे क्या होगा कि ये बन जाएगा 16, 16 और बीच वाला वैल्यू बन जाएगा कहीं ना कहीं 20। और अगर यहाँ पे मैंने 5 मल्टीप्लाई किया है तब जाके 20 बन रहा है, तो इसमें भी 5 मल्टीप्लाई होगा तो ये 25 बन जाएगा। मतलब तीनों का रेशियोज है हमारे पास, चाहे सीपी हो, एसपी हो और एमपी हो। और सवाल में दिया हुआ है कि प्रॉफिट जो हुआ वो 6000 रुपए का हुआ, सिक्स थाउजेंड रुपीज का। तो आप ये बताइए मुझे कि यहां जो प्रॉफिट हो रहा है वो कितने का हो रहा है, 4 यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है। अगर 4 यूनिट का इतना वैल्यू, मतलब हमने यहाँ पे 150 यानी 1500 मल्टीप्लाई किया है, तो इस mark price का वैल्यू पूछा है तो इसमें भी 1500 ही तो मल्टीप्लाई करना है, और 1500 मल्टीप्लाई करने पर अभी अभी देखा वैल्यू आता है 37500, ठीक। तो B is the correct answer for this question. I hope ये सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, दिया हुआ है Radha marks her goods 25% above the cost price, she sells 35% of the goods at the mark price and 40% at the discount of 15 percentage and the remaining at a discount of 20 percentage, then what is the overall gain percent. 25 percentage ऊपर किसी सामान को अंकित करने के बाद दिया हुआ है, 35% सामान को हमने वास्तविक मूल्य पर बेचा यानी कि Discount प्राइस पर ही बेचा, फिर 40% को हमने दिया पंद्रह परसेंट की छूट पर और शेष बचे हुए को हमने 20% के Discount पे दिया। तो उसके समग्र प्रतिशत लाभ क्या है ये हमको बताना है। तो कहानी आपको बस ये याद रखनी है कि कॉस्ट प्राइस में जब हम mark up percentage बढ़ाते हैं तो क्या आता है, mark price आता है। मतलब आपने यहां पे 100 रुपए पे सामान खरीदा और आपने यहां पर 25% से इसको बढ़ाया तो mark price आ गया 125 रुपया। अब इस 125 रुपए को अलग-अलग भाग को अलग-अलग परसेंटेज प्रॉफिट पे दिया जा रहा है। आपको यह बताना है कि यहां से जब मैं discount percentage दूं तो यहाँ सेलिंग प्राइस आएगा। तो ओवरऑल यहाँ जो प्रॉफिट परसेंटेज हुआ, इसके ऊपर सवाल है कि कितने परसेंटेज का प्रॉफिट हुआ ये बताइए। तो आपको क्या करना है, यहाँ से इफेक्टिव discount percentage निकालना है। तो ये जो सवाल है ये कहीं ना कहीं वेटेड एवरेज का सवाल है, यानी कि डिविएशन का सवाल है, क्योंकि यहाँ पर हम अलग-अलग क्वांटिटी ऑफ mark price पे अलग-अलग परसेंटेज प्रॉफिट लगा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल 35% वह मूल्य पर 35% सामान को बेचता है, मतलब यहाँ पर अगर मैं इफेक्टिव Discount की बात करूँ तो 35% Discount जो है, 35% सामान जो है उसमें 0% Discount है, कोई Discount नहीं है, क्योंकि उसको आप mark price पे बेच रहे हो का मतलब क्या हुआ, discount परसेंट जीरो। और 40% को 15% की छूट पर बेचा, यानी इसमें से 40% सामानों को हमने 15-15% की छूट पर दिया हुआ है। और जो शेष बचे हुए लोग हैं, यानी बचा हुआ कितना हुआ बताइए, अगर यहाँ पर 35% है, 40% है तो 75% गए, यानी बचा हुआ जो 25% लोग हैं, इन 25% Discount वैल्यूज पे हमने 20% का छूट दिया। तो वेटेड एवरेज या डिविएशन के जरिए आप डायरेक्टली बता सकते हैं कि यहाँ ओवरऑल परसेंटेज Discount कितने का हुआ। तो आ, हम ये बात जानते हैं कि अलग-अलग क्वांटिटी पे जब अलग-अलग परसेंटेज लग रहा है, क्योंकि यहाँ परसेंटेज किस पे लग रहा है, परसेंटेज का काम Discount कर रहा है और ये लग रहा है mark price पे, तो ये कहीं ना कहीं क्वांटिटी का काम हो गया, ये एवरेज का काम हो गया, वेटेड एवरेज लगा लीजिए। इसलिए मैंने सारे चीज सीक्वेंस में पढ़ा है, पहले एवरेज बताया, बाद में इस तरीके का सवाल लगाया, क्योंकि यहाँ जब आप इसका 25% निकालोगे, 40% और 25%, तो कितना समय चले जाएगा, बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट होगा और कैलकुलेशन भी यहाँ पर टिपिकल है। तो यहाँ पे इस तरीके के सॉल्व क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना है, हमें यहाँ पर वेटेड एवरेज यानी डिविएशन यूज करना है। तो देखिए सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूं कि 5 से काट लीजिए तो 7 आएगा, यहाँ पे 5 से काट लीजिए ये 8 बन जाएगा, 5 से काट लीजिए यहाँ पे 5 बन जाएगा। तो एवरेज निकालते हैं, 7 क्वांटिटी का एवरेज कितना है तो 0 है, 8 क्वांटिटी का एवरेज कितना है तो 15 है, और 5 क्वांटिटी का एवरेज कितना है तो 20 है। मान लेते हैं कि एवरेज कितना था, एवरेज को मैं 0 मान लेता हूं, चलिए 15 मान लेते हैं एवरेज को, एवरेज को मैं 15 मान लेता हूं। तो डिविएशन कैसे निकलता है, इन 7 वैल्यूज में माइनस पंद्रह का डिविएशन, मतलब माइनस ऑफ पंद्रह इंटू सात करोगे तो माइनस का 105 हो जाएगा। इन 8 वैल्यूज में, इन 5 वैल्यूज में प्लस पांच का डिविएशन, तो प्लस पांच इंटू ये 5 करोगे तो प्लस का 25 हो जाएगा। और जो 15 वैल्यूज है इसमें तो कोई डिविएशन ही नहीं है। तीनों को जोड़ने पर 20 वैल्यू में ये डिस्ट्रीब्यूट होना है, यानी डिवाइडेड बाय 20 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि माइनस का 105 और प्लस का 25 है, मतलब माइनस अस्सी हो जाएगा, और इसको काटने पर माइनस चार हो रहा है, मतलब कहीं ना कहीं ग्यारह परसेंटेज का ओवरऑल Discount है, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे जो Discount मिल रहा है वो कितने का मिल रहा है, तो ग्यारह परसेंटेज का मिल रहा है। कैलकुलेशन आसान हो गया। इतने सारी चीजें जो दी हुई है इसको आप सिंपली तरीके से यहाँ पर एवरेज के जरिए यानी वेटेड एवरेज के जरिए और डिविएशन के जरिए आप बता सकते हैं कि यहाँ जो ओवरऑल Discount है वो एक बार में ग्यारह परसेंटेज के Discount के बराबर है।
अब आपको बताना क्या है, आपको बताना है परसेंटेज गेन। तो आप जानते हैं ये परसेंटेज गेन निकालने का एक तरीका तो है यहां से 11% कम करके वैल्यू निकाल लिया जाए, या दूसरा तरीका यह है कि यहां से प्रॉफिट परसेंटेज बता दिया जाए। तो देखिए प्रॉफिट परसेंटेज यानी कि सक्सेसिव का फॉर्मूला यूज करोगे तो mark price का मतलब mark up percentage माइनस का discount minus discount minus M into D बटा सौ होगा, यानी 25 माइनस ग्यारह माइनस पच्चीस इंटू ग्यारह डिवाइडेड बाय सौ, तो ये हो जाएगा भाई 14 माइनस, ये इससे काटोगे तो 4 आएगा, माइनस कितना हो जाएगा तो माइनस टू पॉइंट सेवन फाइव आएगा, मतलब 12 माइनस इतना करोगे तो ग्यारह दशमलव दो पांच प्रतिशत का आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो eleven point two five percentage का ओवरऑल प्रॉफिट होगा। क्लियर? अगर आप ये फॉर्मूला यूज नहीं करना चाहते, यहीं से सॉल्व करना चाहते तो इसका 11% कम करना होगा। 11% कम करने का मतलब जो सेलिंग प्राइस होगा वो कितना होगा, वो हो जाएगा 89%। 89% किसका, 125 का। अब आप में से कितने लोग जानते हैं कि 89% 125 का बराबर होता है 89 का 125%, दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। ए परसेंटेज बी का जो है बी परसेंटेज ए के बराबर होता है, तो कहीं ना कहीं यहां पर जो वैल्यू है उसको मैं डायरेक्टली ऐसा भी लिख सकता हूं कि 125% बी का, इसका मतलब कि 4 से कट जाएगा तो ये बन जाएगा पांच बटे चार, सॉरी सौ का ना, तो ये बन जाएगा पांच बटे चार। अब देखिए 5 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, 400 प्लस 45 यानी 445 आ रहा है। इसको यदि मैं 4 से काटूं तो कहीं ना कहीं एक सौ ग्यारह दशमलव दो पांच आएगा। तो आप लोग बताइए 100 में खरीद कर एक सौ ग्यारह दशमलव दो पांच पे बेचोगे तो ग्यारह दशमलव दो पांच का प्रॉफिट होगा, और 100 में जितने का प्रॉफिट होता है उसी को परसेंटेज कहते हैं, तो ग्यारह दशमलव दो पांच प्रतिशत का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, तो कैलकुलेटिव सवाल जरूर है, मैं ये इस बात पे डिनाई नहीं कर रहा हूं, लेकिन इस कैलकुलेशन को भी आपको इजी करना होगा, क्योंकि एक दो सवाल ऐसे कैलकुलेटिव आपको देखने को मिल सकता है, तो आपको घबराना नहीं है, आपको सोचना है कि हम यहाँ पे कैसे कैलकुलेशन को इजी करें। इस तरह के सवाल को आप लेवल 2 पे रख सकते हैं, यानी कि फर्स्ट राउंड पे आसान सवाल, इस तरह के सवाल को सेकंड लेवल पे। चलिए एक सवाल और मैं लेता हूं सेम पैटर्न का, अब आप बताएंगे इसका उत्तर क्या आ रहा है। वीडियो को एक बार पॉज करके खुद भी सॉल्व करना, मैं अभी यहां पर इसका सोल्यूशन आपको बताता हूं। A trader marked his goods 20% above the cost price, sold half the stock at the mark price, one fourth at 20% discount and the remaining at the 40% discount. Then what is the mark price and total gain? एक व्यापारी ने क्या किया, 20% अधिक पर अंकित किया, मतलब कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस यदि 100 रुपया है, इसको 20% अधिक पर अंकित करने का मतलब इसका 120 कर देना, ये आपका mark price है। यहां से जो Discount मिल रहा है वो अलग-अलग Discount मिल रहा है। बोल रहा है कि आधे वस्तुओं को अंकित मूल्य पर बेचा, तो इसका आधा कितना होता है, आधा इसका हो जाएगा 60, इसको अंकित मूल्य पर ही बेच रहा है, मतलब इसका सेलिंग प्राइस जो है इस आधे का, इसका सेलिंग प्राइस 60 रुपया होगा, क्योंकि ये अंकित मूल्य पर ही बेच रहा है, यानी आधा जो इसका है वो 60 है, 60 को 60 पर बेच रहा है।
और बोल रहा है एक चौथाई को 20% के प्रॉफिट पर। इसका एक चौथाई कितना है? इसका एक चौथाई है वन फोर्थ है वैल्यू 120 का 30 है। तो इस 30 को ये कितने परसेंट के discount पे बेच रहा है? 20% के discount. 20% इसका है 6, मतलब कितना हो गया तो 24 रुपए पे बेच रहा है। और शेष को 40% के discount पर, देखिए आधा गया एक चौथाई गया तो बचा हुआ भी एक चौथाई होगा, मतलब 30 यूनिट। इस 30 यूनिट को कितने के discount पे बेच रहा है? तो 40% के discount पे बेच रहा है। 40% का discount मतलब 12 रुपए कम करना, 12 रुपए कम करोगे तो कहीं ना कहीं 18 रुपए पे आप इसको बेचोगे। तीनों को यदि मैं जोड़ दूं तो 60 और इतना जोड़ने पर 84 बनेगा, 84 में 16 जोड़ने पर 100 हो जाता है, 2 और एक्स्ट्रा है, मतलब 102 रुपया जो है ओवरऑल प्राइस आ गया। आप चाहें तो पिछला वाला जैसे मैंने बताया वैसा आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। 60 इसका एवरेज ले लेंगे और यहाँ पर discount percentage यानी 0 परसेंटेज, 20 और 40 परसेंटेज का एवरेज लेंगे तो कहीं ना कहीं प्लस का 2 परसेंटेज आएगा, यानी कि सॉरी ओवरऑल यानी कि यहाँ पर जो वैल्यू होगा वो अट्ठारह प्रति अट्ठारह वैल्यू कम होगा और यहाँ पर टोटल 102 आएगा, मतलब यहां से जो प्रॉफिट परसेंटेज हो रहा है वो कितने का हो रहा है? 2 का, तो ओवरऑल 2 परसेंटेज प्रॉफिट हो जाएगा। ये ज्यादा आसान तरीका है। जब आपके वैल्यूज फ्रेंडली हैं, कैलकुलेशन आसान है तो इसको फॉलो करिए, लेकिन जब कैलकुलेशन आसान नहीं है, यहां से इसको कैलकुलेट करना मुश्किल हो रहा था तो क्या करेंगे, वेटेड एवरेज यूज करेंगे। ठीक है, तो ये दो तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। एक आखिरी सवाल मैं यहां पर लेता हूं आपके इस वीडियो में। यहां पर दिया हुआ है, a shopkeeper bought a bag worth rupees 3900। He marks such that after allowing a discount of 18.75% and an additional discount of buy 3 get 2 free, he makes a profit of 20%, then what is the mark price? देखिए, एक दुकानदार जो है वो 3900 रुपया पर एक बैग खरीदता है। इस, वह इस प्रकार इसको अंकित करता है कि 18.75% की छूट देने के बाद और अतिरिक्त 3 खरीदने पर 2 मुफ्त ऑफर देने के बाद वह 20% का लाभ कमाता है। तो अंकित मूल्य क्या है ये ज्ञात करना है हमें। तो देखिए यहां पर अभी तक जितने भी कॉन्सेप्ट हमने सीखा है सारी चीजें इसमें अप्लाइड है। Discount जो है वो successive discount है, एक discount नहीं है, दो डबल discount हो रहा है। साथ ही साथ इसमें एक discount वैल्यू पे दिया हुआ है, यानी 3 खरीदने पर 2 मुफ्त, और दूसरा discount जो दिया हुआ है वो कहीं ना कहीं आपका परसेंटेज भी दिया हुआ है जो कि 18.75%। 18.75% का वैल्यू क्या होता है ये हमने कई बार देखा है, इसका वैल्यू होता है 3/16। ठीक है, तो इसको आप नोट करके रखेंगे। दो यानी 3 पर 2 खरीदने का मतलब क्या होता है, ये 3 खरीदने पर अगर 2 मुफ्त मिल रहा है इसका मतलब है कि एसपी और एमपी का रेशियो जो होगा, एसपी अनुपात एमपी का जो रेशियो होगा वो हो जाएगा 5 में 2 फ्री मिलना, यानी कि 3 और 5 का अनुपात। ये सारी बातें हमने देखा हुआ है। अब देखिए इन सारी चीजों को कनेक्ट करें तो कैसे करें, सब सिंपल सी बात है, आपको मैंने जो कॉन्सेप्ट बताया उस कॉन्सेप्ट को पकड़ के रखेंगे कि कॉस्ट प्राइस में जब मार्कअप परसेंट बढ़ता है तो mark price आता है और माइनस करने पर यहां सेलिंग प्राइस आता है, Discount माइनस करने पर, और यहां से जो वैल्यू आता है ये प्रॉफिट है। तो ये जो सेलिंग प्राइस है इसको मैं दो तरीके से लिख सकता हूं, एक तो यहां से प्रॉफिट परसेंट यानी 20% बढ़ाकर लिख सकता हूं, और एक यहां से माइनस Discount कर, करने पर यानी 18.75% का एक प्रतिशत Discount, दूसरा buy 3 get 2 free वाला Discount. तो सारी चीजें कनेक्ट करके यदि मैं लिखूं तो सेलिंग प्राइस को दो तरीके से इक्वेट किया जा सकता है। सेलिंग प्राइस बराबर क्या है, तो सीपी में 20% बढ़ाना यानी 120/100 कर देना, ये आपका हो जाएगा सेलिंग प्राइस। और इस तरफ से देखोगे तो mark price में discount परसेंट माइनस करना, और mark price में अगर 18.75% माइनस कर रहे हो यानी एक माइनस इतना वैल्यू, यानी जो बचा हुआ वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा एक माइनस तीन बटे सोलह, या ऐसा लिख सकते हैं कि ये हो जाएगा सोलह माइनस तीन बटे सोलह, जो कि हो जाएगा तेरह बटा सोलह। और साथ ही साथ सी एसपी का जो वैल्यू हो जाता है वो हो जाता है तीन बटे पांच, यानी कि यहां पर थ्री बाय फाइव का फैक्टर मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि 5 में 2 का Discount है। यदि 16 में 3 का Discount था तो एक माइनस तीन बटा सोलह कर रहे थे, तो अगर 5 में 2 का Discount है ओवरऑल तो one minus two by five करोगे तो थ्री बाय फाइव आएगा। तो सारी चीजें कनेक्ट हो गई। कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है क्या वस्तु का, वस्तु का कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, ये है 3900 रुपया, तो मैं इस क्रय मूल्य की जगह लिख लेता हूं 3900, 3900। तो हमें जो वैल्यू निकालना है वो क्या है, वो है इसका से, आ, mark price. तो आइए सॉल्व करते हैं। देखिए सिंपल सा कैलकुलेशन है, 13 मल्टीप्लाइड बाय 3 जो है कहीं ना कहीं 39 होता है। ये दोनों जीरोस इन दोनों जीरोस से कट जाएंगे, बचा यहाँ पे 80 है, 80 मल्टीप्लाइड बाय 12 करना है तो mark price जो होगा 80 मल्टीप्लाइड बाय 12 करने पर 960 होगा, और यहाँ पे 120 है, एक्चुअली 12 नहीं है तो एक जीरो और लग जाएगा, यानी कहीं ना कहीं उत्तर जो है C is the correct answer. Clear? चलिए तो अब मैं इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूं। मैंने शुरुआती तौर से आपको सारी चीजें बताई कि कैसे हम यहाँ पर Discount को यूज करते हैं कैलकुलेशंस में, फिर मैंने समझाया कि mark price क्या होता है, ठीक है, सेलिंग प्राइस क्या होता है, फिर लास्ट में मैंने आपको successive discount परसेंट बताने के बाद ये भी कनेक्ट किया कि अगर सारी चीजें एक साथ दी हुई है, प्रॉफिट भी हो रहा है, लॉस भी हो रहा है और Discount भी है, तो सारी चीजों को एक साथ कैसे कनेक्ट करते हैं। ना सिर्फ मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया बल्कि उसके पीछे कहानी बताया है, ऐसा क्यों हो रहा है, फॉर्मूलाज भी बताया, विदाउट फॉर्मूलाज भी सॉल्व करना बताया। तो सारी चीजें यहां पर कवर्ड है और मैं आशा करता हूं कि किसी भी प्रकार का प्रॉफिट एंड लॉस का सवाल बन जाए, चाहे वो केवल प्रॉफिट लॉस का हो, चाहे वो Discount का हो या Discount प्लस प्रॉफिट का सवाल हो, आपसे जरूर सॉल्व होगा एग्जाम में भी। ठीक है, प्रैक्टिस शीट जो वीकेंड में प्रोवाइड होगा उसमें भी आपको मैं सारी क्वेश्चंस और करवा दूंगा Discount से रिलेटेड। चलिए इस वीडियो को यहां पे रोकता हूं। Thank you so much, इस वीडियो में इतना ही।